हेलो फ्रेंड्स, आज मैं एक बहुत ही अमेजिंग Chinese drama एक्सप्लेन करने वाली हूँ, जिसमें एक कंपनी के सीईओ को उस कंपनी के क्लीनर से प्यार हो जाता है। ड्रामा के स्टार्टिंग में हम फीमेल लीड लूजिया को देखते हैं, जो एक कंपनी में क्लीनर का काम करती है। तभी उसके सामने से होकर उस कंपनी का सीईओ मिस्टर शाओ जाता है। अगले सीन में वो एक मीटिंग कर रहा होता है, जिसमें एक जुआन नाम की एम्प्लॉय उससे बोली, मिस्टर शाओ, हमारी कंपनी के शेयर्स बहुत गिर गए हैं, अगर ये दो पॉइंट और नीचे गिर गए तो सब खत्म हो जाएगा। इस पर मिस्टर शाओ कहने लगे, तुम सभी लोग बहुत अच्छी कंपनी से ग्रेजुएट हुए हो, हमारे स्टॉक्स इतने नीचे गिर रहे हैं लेकिन तुम में से कोई कुछ नहीं कर पा रहा। तभी जिया वहाँ आकर क्लीनिंग करने लगती है। तो मिस्टर शाओ उससे कहता है, क्या तुम हमारी मीटिंग खत्म होने तक का भी वेट नहीं कर सकती? तो जिया कहने लगी, आपने केवल पाँच साल में इस कंपनी को सिटी की टॉप कंपनीज में शामिल कर लिया, लेकिन अभी आपकी कंपनी में बिजनेस क्राइसिस चल रहा है। तभी मिस जुआंग उससे बोली, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई एक क्लीनर होकर यहाँ आकर बकवास करने की? इस पर जिया कहती है, मिस जुआंग प्लीज आप मुझे अपना कंप्यूटर दो। फिर वो जुआंग का कंप्यूटर लेकर उसमें कुछ करने लगती है। ये देखकर जुआंग गुस्से में बोली, तुम अपने आप को कुछ ज्यादा ही ब्रेव समझती हो, मेरी पावर यूज करके तुमने मिलियंस डॉलर ट्रांसफर कर दिए। तभी मिस्टर शाह उनसे कहता है, इसे करने दो। तभी वो देखते हैं कि उनकी कंपनी के स्टॉक्स अचानक से बहुत बढ़ने लगे थे। फिर जिया मिस जुआन से कहती है, अब तुम वैसा ही करो जैसा जैसा मैं कहती हूँ। इसके बाद वो जुआन से कुछ करवाने लगती है। फिर जुआन मिस्टर शाह से बोली, हमारे स्टॉक्स फिर से नॉर्मल प्राइस पर आ गए हैं। तभी मिस्टर शाह जिया से बोला, तुमने ये कैसे किया? तो जिया कहती है, मिस्टर शाह मुझे अभी तीन ऑफिस में क्लीनिंग करनी है, तो मैं चलती हूँ। बाय the way अभी स्टॉक मार्केट बंद होने में चालीस मिनट का टाइम है, अगर इतने टाइम में कोई मिरेकल हो जाए तो प्लीज आप ये ग्रुप को भी जरूर सपोर्ट करना और एक प्रोजेक्ट में उनके साथ कोलैबोरेशन करना। ये कहकर वो वहाँ से चली गई। इसके बाद वो देखते हैं कि अभी भी उनके स्टॉक्स बहुत ज्यादा बढ़ रहे थे। तभी मिस जुआंग कहती है, हमारे स्टॉक्स ना सिर्फ पहले वाली प्राइस पर आ गए बल्कि हमें दस बिलियन का प्रॉफिट भी हो गया है। फिर मिस्टर शाह उनसे बोला, प्रोजेक्ट नंबर नाइन को ये ग्रुप को दे दो। तो जुआन कहने लगी, प्रोजेक्ट नंबर नाइन बीस बिलियन का प्रोजेक्ट है, उस क्लीनर के कहने पर आप इस प्रोजेक्ट को ये ग्रुप को दे देंगे? अगर उसने कहा है तो हम उन्हें छोटा सा प्रोजेक्ट दे देते हैं। लेकिन मिस्टर शाह कहता है, जैसा उसने कहा है वैसा ही करो और उस लड़की की आइडेंटिटी भी पता करो। मिस जुआन इसके लिए हाँ कह देती है। अगले सीन में लूजिया अपने घर वापस जा रही होती है। तभी उसके सामने काफी सारी कार्स आ जाती है। एक आदमी कार से उतरकर उसके सामने आता है और उससे कहता है, मिस जिया आपका तीन साल का टाइम पीरियड खत्म हो गया है, मैं आपको लू फैमिली में डिनर के लिए इनवाइट करने आया हूँ। इस पर जिया कहती है, अंकल आज मेरे हस्बैंड यिनजे का बर्थडे है तो आज मैं नहीं आ सकती। तभी वो आदमी कहता है, आप ये फैमिली की तीन साल से सीक्रेटली हेल्प कर रही हैं, आपने उन्हें लो क्लास फैमिली से हाई क्लास फैमिली बना दिया, आपका हस्बैंड यिनजे अब ये ग्रुप का सीईओ बन गया है, अब टाइम आ गया है कि आप लू फैमिली में वापस आ जाएं। लेकिन जिया कहती है, यिनजे ने अभी अभी अपनी कंपनी शुरू की है तो मुझे उसके साथ रहना चाहिए, इसलिए आप लोग वापस चले जाओ। तभी वो आदमी कहता है, आप लू ग्रुप की डॉटर हैं, आप चाइना के बिजनेस वर्ल्ड की क्वीन हैं, फिर आप एक लो क्लास फैमिली में क्यों रह रही हैं, वो भी हाउस वाइफ बनकर। तो जिया कहती है, मुझे स्टेटस और पावर नहीं चाहिए, मैं सिर्फ अपने हस्बैंड यिनजे के साथ एक ऑर्डिनरी लाइफ जीना चाहती हूँ। फिर वो आदमी बोला, अगर आप ऐसा चाहती है तो मैं आपके फैसले की रिस्पेक्ट करता हूँ, लेकिन मुझे एक न्यूज़ पता चली है कि शाओ ग्रुप अपना दस बिलियन का प्रोजेक्ट युनजे को देने वाला है, वो भी आपके कहने पर। तो जिया कहती है, हाँ ये यिनजे के लिए मेरी तरफ से बर्थडे गिफ्ट है। ये कहकर वो वहाँ से चली जाती है। अगले सीन में वो केक लेकर घर जा रही होती है, तभी वहाँ उसे यिनजे मिल जाता है। तो जिया उससे कहती है, आज तुम्हारा बर्थडे है ना, इसलिए मैं तुम्हारे लिए केक लेकर आई हूँ। तभी युनजे की सिस्टर कियान उसका केक गिरा देती है और उससे कहती है, मेरा ब्रदर भी आज तुम्हें कुछ देना चाहता है। तभी यिनजे उसे डिवोर्स पेपर्स देता है, जिसे देखकर जिया कहने लगी, यिनजे तुम मजाक करना बंद करो, चलो अंदर चलते हैं। यिनजे बोला, मैं सीरियसली बोल रहा हूँ, चलो साइन करो। जिया उससे रीजन पूछती है तो कियान उससे कहती है कि मेरे ब्रदर तीन साल से बहुत मेहनत कर रहे हैं और आज इन्होंने फाइनली शाओ ग्रुप के साथ एक कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है जिसकी वर्थ बीस बिलियन डॉलर्स है। तुम जैसी क्लीनर को सिर्फ खाना बनाना और सफाई करना आता है, तो तुम मेरे भाई के लायक नहीं हो। जिया बोली, युनजे मैं तुमसे सुनना चाहती हूँ। यिनजे बोला, अब कहने के लिए कुछ नहीं है, तुम एक क्लीनिंग और कुकिंग करने वाली लड़की हो, तुम मेरे साथ नहीं रह सकती। एक अच्छी वाइफ तो अपने हस्बैंड की करियर में हेल्प करती है। तभी जिया बोली, शायद तुम भूल गए हो, तीन साल पहले जब तुम्हारे पास कुछ नहीं था तब मैंने ही तुम्हारी हेल्प की थी। तुमने कहा कि तुम काम में बिजी हो इसलिए मैंने घर का काम किया और तुम्हारे लिए एक हाउस वाइफ बन गई, और अब जब तुम्हारी कंपनी टॉप पर जाने वाली है तो तुम मुझे बाहर निकाल रहे हो। कियान कहती है, तो तुम ये कहना चाहती हो कि मेरे ब्रदर के पास आज जो कुछ भी है वो तुम्हारी वजह से है। फिर यिनजे बोला, मैं अब कंपनी का टॉप बिजनेसमैन हूँ, मैं ये एक्सेप्ट नहीं कर सकता कि मेरी वाइफ एक हाउस वाइफ है। अब अगर तुम बाहर जॉब ढूंढने भी जाओगी तब भी लोग बोलेंगे कि तुम एक क्लीनर थी। तुम्हें पता है तुम्हारी वजह से लोग मेरा कितना मजाक बनाते हैं, तुम्हारे साथ रहकर मुझे बस एम्बेरस होना पड़ेगा। फिर कियान उससे कहती है, अगर मेरे भाई ने तुमसे शादी ना की होती तो हम कब के ही टॉप पर पहुंच चुके होते। जिया कहती है, तुम गलत कह रही हो, तुम्हारी फैमिली आज जहाँ भी है वो मेरी वजह से है, क्योंकि मैं तीन साल से तुम्हारी सीक्रेटली हेल्प कर रही हूँ। लेकिन यिनजे कहता है, आज मैंने जो कुछ भी अचीव किया है वो सब मैंने अपनी मेहनत से किया है, इसका तुमसे कोई लेना देना नहीं। फिर जिया कहती है, तुम्हें शाओ ग्रुप का जो टेन बिलियन का प्रोजेक्ट मिला है वो भी इसलिए क्योंकि मैंने मिस्टर शाओ से तुम्हारी हेल्प करने के लिए कहा, और तुम कह रहे हो कि मेरा इससे कोई लेना देना नहीं। कियान उसका मजाक बनाते हुए बोली, जिया तुम्हें पता भी है टेन बिलियन कितने होते हैं? हमें ये प्रोजेक्ट हुलियान ने दिलवाया है, ना कि तुमने। जिया बोली, हुलियान कौन है? तो यिनजे कहता है, वो हु फैमिली की डॉटर है, उसी ने हमारे शाओ ग्रुप के साथ कॉन्ट्रैक्ट करवाया, लेकिन मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि तुम इतनी शेमलेस हो सकती हो जो मिस हु का क्रेडिट खुद ले रही हो। ये सुनकर जिया कहने लगी, मुझे तुम दोनों इडियट्स पर हंसी आ रही है, तुम जिस हुलियान पर यकीन कर रहे हो वो तुमसे झूठ बोल रही है। तभी कियान बोली, हुलियान मेरे भाई को लाइक करती है, अगर इनकी शादी हु फैमिली में हो गई तो हमें टॉप पर जाने से कोई नहीं रोक सकता, तुम तो हुलियान के जूते साफ करने के लायक भी नहीं हो। जिया कहती है, तुम गलत बोल रही हो, खुद हुलियान मेरे जूते साफ करने के लायक भी नहीं है। लगता है यिनजे तुम काफी टाइम से हुलियान के साथ हो, आज तुमने मेरी आंखें खोल दी, अगर तुम डिवोर्स लेना चाहते हो तो ठीक है। ये कहकर वो उन डिवोर्स पेपर्स पर साइन कर देती है और उससे कहती है, आई होप तुम्हें रिग्रेट नहीं होगा।
फिर कियान उससे कहती है, चलो अब अपने लिए कोई अच्छी सी जॉब ढूंढ लो, कम से कम तुम अपने आप को तो सपोर्ट कर पाओगी। फिर यिनजे कहता है, हम दोनों तीन साल से कपल हैं, इसीलिए मैं तुम्हें एक लाख युआन दे रहा हूँ, उनसे तुम कोई छोटा सा रेस्टोरेंट खोल लेना, कम से कम वो क्लीनर की जॉब से तो बेटर होगा। जिया बोली, तो मैंने तीन साल से तुम्हारे लिए जो भी सेक्रीफाइस किया है उसकी कीमत तुम्हारी नजरों में सिर्फ एक लाख है। तभी वहाँ पर एक कार आती है जिसमें यिनजे की गर्लफ्रेंड हुलियान थी। वो वहाँ आकर जिया से कहती है, तुम तो एक लाख के भी लायक नहीं हो, खैर तुम्हें पैसे ही चाहिए तो ये कार्ड रखो, इसमें वन मिलियन युआन है, इतने पैसे तुम अपनी लाइफ में कभी नहीं कमा पाओगी, ये पैसे लो और यहाँ से दूर चली जाओ। जिया कहती है, एक लाख युआन मेरे सामने कुछ भी नहीं। फिर हुलियान बोली, ठीक है तुमने डिवोर्स पेपर्स पर साइन कर दिया है तो यहाँ से चली जाओ, क्योंकि मुझे तुम जैसे गरीब लोगों से एलर्जी है। तभी जिया उसे एक स्लैप मार देती है। हुलियान गुस्से में बोली, तुम्हारी हिम्मत कैसी है मुझे हिट करने की? तभी जिया कहने लगी, मैंने मिस्टर शाओ से यिनजे को टेन बिलियन का प्रोजेक्ट देने के लिए कहा, लेकिन उसका सारा क्रेडिट तुमने ले लिया। फिर यिनजे उससे गुस्से में कहता है, तुम तीन साल से हाउसवाइफ हो, लगता है कुकिंग कर करके तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है, तुम्हें पता भी है दस बिलियन का प्रोजेक्ट क्या होता है। फिर हुलियान उससे कहती है, तुम मेरा क्रेडिट लेना चाहती हो, तुम जानती भी हो मिस्टर शाओ कौन है। फिर जिया बोली, ठीक है सिंगिंग सेरेमनी का वेट करो, तब तुम्हें खुद ही पता चल जाएगा। तो हुलियांग कहती है, सिंगिंग सेरेमनी तुम्हारी वहाँ जाने की औकात भी है, खैर मैं भी देखना चाहती हूँ तुम वहाँ कैसे जाती हो। फिर वो यिनजे से कहती है, यिनजे तुम इसकी बकवास मत सुनो, मैंने ऑलरेडी हमारा सिंगिंग सेरेमनी में जाने के अरेंजमेंट्स करवा दिए हैं। इसके बाद वो वहाँ से चले गए। अगले सीन में मिस जुआन मिस्टर शाओ से कहती है, उस क्लीनर का नाम लूजिया है और वो ये ग्रुप के प्रेसिडेंट मिस्टर यिनजे की वाइफ है। मिस्टर शाओ बोला, तभी उसने हमसे ये ग्रुप के साथ प्रोजेक्ट साइन करने को कहा। तभी जुआंग बोली, लेकिन जैसे ही यिनजे को टेन बिलियन का प्रोजेक्ट मिला तो उसने जिया को डिवोर्स दे दिया। ये सुनकर मिस्टर शाओ शॉक्ड होकर कहता है, लगता है ये ग्रुप का प्रेसिडेंट सच में ब्लाइंड है, चलो कार रेडी करो हम जिया को लेकर आते हैं। अगले सीन में जिया घर छोड़कर जा रही होती है, तभी वहाँ उसकी मदर इन लॉ और कियान आ जाती है, जो उससे कहने लगी, मेरे बेटे ने पिछले तीन साल में तुम्हें बहुत कुछ दिया है, अब ये मत सोचना कि तुम अपने साथ यहाँ से कुछ लेकर चली जाओगी। कियान इसका बॉक्स खोलो और देखो कि ये कुछ लेकर तो नहीं जा रही। जिया अपना बैग पीछे हटाते हुए कहती है, थोड़ी तो रिस्पेक्ट दिखाओ, इस बॉक्स में सिर्फ मेरा सामान है, क्योंकि ये फैमिली की चीजें अब मुझे बहुत डर्टी लगती है। तभी वो उसके हाथ से बॉक्स छीन लेती है और कियान उसे चेक करने लगती है, लेकिन उसमें उसे ऐसा कुछ नहीं मिलता। फिर जिया बोली, अब तो मैं जा सकती हूँ ना? तो मदर इन लॉ कहती है, इसने जरूर अपने पास कुछ छुपा रखा होगा। ये कहकर वो उसे सर्च करने लग जाती है, लेकिन तभी मिस्टर शाह वहाँ आकर उन्हें रोक देते हैं। मिस्टर शाह वहाँ आकर जिया से बोला, मिस जिया आप ठीक तो है ना? तभी उसकी मदर इन लॉ चिल्लाते हुए बोली, जिया तुम कितनी शेमलेस हो गई हो, इसी लड़के के लिए तुमने मेरे बेटे को इतना इजीली डिवोर्स दे दिया। फिर वो मिस्टर शाह पर भी चिल्लाने लगती है। तभी मिस्टर शाह का असिस्टेंट उसे एक स्लैप मार देता है। फिर कियान मिस्टर शाह से कहती है, मुझे नहीं पता जिया ने तुम्हें कितने पैसे दिए हैं अमीर होने का दिखावा करने के लिए, लेकिन हमारी फैमिली एक बिलियनर फैमिली है, इसलिए हमसे पंगा मत लो। मिस्टर शाह बोला, तुम्हारे माउथ से बहुत ही गंदी स्मेल आती है। फिर मिस्टर शाह का असिस्टेंट उसे भी एक स्लैप मारता है। फिर मिस्टर शाह उससे बोला, लगता है तुम लोगों ने कभी पैसे देखे ही नहीं, मेरी नजरों में तुम्हारी फैमिली चींटी के बराबर भी नहीं। फिर वो जिया को अपने साथ चलने के लिए कहता है। जिया वहाँ से जाते हुए कियान से बोली, सिंगिंग सेरेमनी में मिलते हैं। तो कियान चिल्लाते हुए कहती है, वहाँ आने की सोचना भी मत, वरना मेरा भाई तुम्हें छोड़ेगा नहीं। वहाँ से जाते हुए जिया मिस्टर शाह से बोली, मिस्टर शाह थैंक्स, आपने अभी मुझे रेस्क्यू किया, लेकिन आपने मुझे ढूंढा कैसे? तो मिस्टर शाओ कहते हैं, जब तुमने बिजनेस क्राइसिस में मेरी हेल्प की थी उसके बाद कुछ लोगों को मैंने आपके इन्वेस्टिगेशन के लिए भेजा, लेकिन मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि आप यिनसे की वाइफ हो। वो कितना घटिया आदमी है कि उसने तुरंत आपको डिवोर्स दे दिया। फिर जिया कहती है, मैं देखना चाहती हूँ कि हुलियान कब तक इस क्रेडिट को लेती है और जब उन्हें रियलिटी पता चलेगी तब उनका फेस कैसा होगा। इसके बाद हमें साइनिंग सेरेमनी का सीन दिखाया जाता है, जहां यिनसे की मॉम मिस जैंग अपनी बेटी से कहती है, आज इस सेरेमनी में बहुत बड़े बड़े बिजनेसमैन आए हैं, तो तुम्हें उनके पास जाकर उनसे बात करनी चाहिए, उनमें से किसी को हमारी फैमिली का सन इन लॉ बना लो। तभी वहाँ पर जिया की एंट्री होती है, जिसे देखकर कियान उससे बोली, तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई यहाँ आने की, क्या तुम्हें अपना लेवल नहीं पता, तुम इस जगह पर आने के लायक नहीं हो। फिर मिस जैंग कहती है, ये मत सोचना कि तुम इतने अच्छे कपड़े रेंट पर ले लोगी तो एक अपर क्लास पर्सन बन जाओगी। तभी कियान उस पर वाइन गिरा देती है और उससे कहती है, मैंने ये जानबूझकर किया है, मैंने तुम्हारे कपड़ों पर वाइन इसलिए गिराई ताकि तुमसे गरीबी की स्मेल ना आए। तभी जिया भी उसके ऊपर वाइन फेंक देती है और उससे कहती है, मैंने भी ये जानबूझकर गिराई। तभी वहाँ पर यिनसे आ जाता है और उनसे कहता है, यहाँ ये सब क्या हो रहा है? तो कियान उससे बोली, भाई देखो जिया मुझे बुली कर रही है। तो युनसे उससे कहता है, जिया अब हमारा डिवोर्स हो चुका है तो प्लीज मुझे परेशान करना बंद कर दो। तभी मिस जैंग उससे बोली, इसने किसी अदर मैन के लिए तुमसे डिवोर्स लिया है और उस आदमी ने मुझे और कियान को मारा भी। तभी जिया कहती है, मैंने तो बस इन्हें हिट ही किया है, तुम्हारी मदर तीन साल से मुझे बुली कर रही है, तो एक स्लैब तो फिर भी कम था। फिर कियान बोली, वो आदमी इसके कुछ ज्यादा ही क्लोज लग रहा था, जरूर डिवोर्स से पहले भी उसके साथ रही होगी। ये सुनकर यिनसे कहने लगा, जिया मुझे पहले तो ऐसा लगता था कि तुम किसी काम की नहीं हो, लेकिन आज पता चला कि तुम तो एक शेमलेस वुमेन हो। जिया कहने लगी, शेमलेस मैं हूँ या तुम? तुमने पावर मिलते ही अपनी वाइफ को छोड़ दिया। तभी यिनसे उससे बोला, मैं तुम्हें बता देना चाहता हूँ कि प्रोजेक्ट मुझे अपनी एबिलिटी की वजह से मिला है और मुझे ऐसी वुमेन चाहिए जो मुझे करियर में हेल्प कर सके, बिल्कुल हुलियांग की तरह। फिर जिया कहने लगी, एक टेन बिलियन के प्रोजेक्ट ने तुम्हारा असली फेस मुझे दिखा दिया, मुझे इस बात का बहुत रिग्रेट है कि मैंने अपने तीन साल तुम पर वेस्ट किए और तुम्हारे लिए अपने करियर से गिव अप करके एक हाउसवाइफ बन गई। यिनसे बोला, तुम्हें कुकिंग और क्लीनिंग करने के अलावा आता ही क्या है, हमारी फैमिली को तुम्हारी जैसी नैनी की कोई जरूरत नहीं। फिर जिया कहती है, मैंने तुम्हें करियर दिया था और मैं तुमसे छीन भी सकती हूँ, आधे मंथ के अंदर तुम्हारा सब कुछ खत्म हो जाएगा। यिनसे बोला, तो तुम ये कहना चाहती हो कि तुम्हारे बिना हमारा बिजनेस नहीं चल सकता? तभी हुलियांग उससे बोली, यिनसे तुम इसको जाने दो, इसका दिमाग खराब हो गया है, इसे तो मेंटल हॉस्पिटल भेज देना चाहिए। तभी मिस जैंग उनसे बोली, सिक्योरिटी प्लीज यहाँ आकर इसे बाहर निकालो। लेकिन तभी जिया सबके सामने स्टेज पर चली जाती है और उनसे बोली, मैं यहाँ से चली गई तो मेरे बिना ये साइनिंग सेरेमनी हो ही नहीं सकती। यिनसे उससे बोला, तुम कब तक अपना ये ड्रामा कंटिन्यू रखोगी? लगता है तुम सच में मेंटल हो गई हो, चलो मेंटल हॉस्पिटल जाओ, फीस भी उसकी मैं पे कर दूंगा। मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि तुम ऐसी पर्सन हो, हम दोनों तीन साल तक कपल रहे इसलिए मैं तुम्हें माफ कर रहा हूँ, अभी के अभी यहाँ से निकल जाओ, मुझे यहाँ सबके सामने एम्बेरस मत करो। जिया कहती है, तुम्हारी और तुम्हारी फैमिली की मेरे सामने खड़े होकर बोलने की भी औकात नहीं है। फिर वो उस टेन बिलियन के कॉन्ट्रैक्ट को उठाती है और उससे बोली, ये टेन बिलियन का कॉन्ट्रैक्ट मैंने ही मिस्टर शाओ से तुम्हारे साथ साइन करने को कहा था ताकि तुम्हें बर्थडे गिफ्ट दे सकूं, लेकिन अब मैंने तुम्हारा ट्रू फेस देख लिया है, तुम इस प्रोजेक्ट को डिजर्व ही नहीं करते। ये कहकर वो उन पेपर्स को फाड़ कर फेंक देती है। तभी हुलियांग उससे कहती है, जिया तुम एक लो क्लास फैमिली से हो, तुम्हें क्या लगता है कि तुम इस कॉन्ट्रैक्ट को खत्म कर सकती हो? फिर यिनजे उससे कहता है, जिया लगता है तुम्हें कोई नॉलेज नहीं है, तुम्हें पता भी है दो बड़ी कंपनीज के बीच कॉपरेशन कैसे होता है? मेरा और मिस्टर शाओ के बीच कॉपरेशन इन पेपर्स को फाड़ने से खत्म नहीं होगा। फिर हुलियांग कहने लगी, तुमने इन कॉन्ट्रैक्ट पेपर्स को फाड़कर मिस्टर शाओ की बेइज्जती की है, क्या तुम्हारा मरने का इरादा है? तभी वो देखते हैं कि वहाँ पर मिस्टर शाओ का असिस्टेंट आ चुका था। तो यिनजे जिया से कहने लगा, मैं अभी भी तुम्हें वार्निंग दे रही हूँ कि यहाँ से चले जाओ, क्योंकि तुमने आज जो किया है अगर उसका मिस्टर शाओ को पता चला तो तुम्हें कोई नहीं बचा सकता। ये सुनकर हुलियांग उससे कहने लगी, अगर वो खुद से मरना चाहती है तो उसे जाने दो, तुम उसकी क्यों हेल्प कर रहे हो? इसके बाद यिनजे जिया से बोला, ठीक है अब तुम्हारे साथ जो होगा उसके लिए तुम मुझे ब्लेम मत करना। फिर वो वहाँ खड़े हुए सभी लोगों से कहने लगा, आज से मेरा इस लड़की के साथ कोई लेना देना नहीं है। फिर मिस झेंग जिया पर चिल्लाते हुए बोली, सिक्योरिटी प्लीज इस अगली लड़की को यहाँ से बाहर निकाल दो, ये यहाँ खड़े होने के भी लायक नहीं है। तभी वहाँ पर मिस्टर शाओ की असिस्टेंट जुआन आ जाती है। तो यिनजे उससे कहता है, मैं ये ग्रुप का सीईओ हूँ, मिस्टर शाओ मेरे साथ ही टेन बिलियन का कॉन्ट्रैक्ट साइन करने वाले हैं, आप फिक्र मत करो, मैं इस प्रोजेक्ट को अच्छे से कंप्लीट करूंगा। तभी मिस जुआन सबके सामने जाती है और उस फटे हुए कॉन्ट्रैक्ट को उठाकर बोली, ये किसने किया? तो हुलियांग कहती है, ये सब इस जिया ने किया है, ये यहाँ की गेस्ट होने का प्रिटेंड कर रही है। फिर यिनजे असिस्टेंट से कहता है, ये मेरी एक्स वाइफ है, इसे पता था कि आज मैं यहाँ दस बिलियन का कॉन्ट्रैक्ट साइन करने वाला हूँ, इसीलिए ये जानबूझकर यहाँ मेरे लिए प्रॉब्लम्स क्रिएट करने आ गई। फिर हुलियांग असिस्टेंट से बोली, डोंट वरी, मैं इस बिच को धक्के मारकर यहाँ से बाहर निकाल दूंगी। तभी असिस्टेंट जुआन उसे एक स्लैप मारती है और उससे कहती है, तुम अपना मुंह बंद ही रखो तो अच्छा होगा, मुझे लगता है कि जिन लोगों को यहाँ से धक्का मारकर बाहर निकाला जाना चाहिए वो तुम हो। यिनजे बोला, असिस्टेंट जुआन आपको मिसअंडरस्टैंडिंग हुई है। तभी असिस्टेंट उसे भी एक स्लैप मारती है और उससे कहती है, तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई मिस जिया की डिसरिस्पेक्ट करने की। फिर असिस्टेंट जिया से कहती है, आपने इस प्रोजेक्ट को यिनजे के साथ साइन करने के लिए कहा था, लेकिन अब आप मना कर रही हैं तो वैसा ही होगा। ये सुनकर मिस झेंग हुलियांग से बोली, तुमने तो कहा था कि इस कॉन्ट्रैक्ट को दिलाने में तुमने यिनजे की हेल्प की है। असिस्टेंट बोली, इस लड़की को तो हमने आज से पहले देखा भी नहीं। ये सुनकर हुलियांग अपने मन में कहती है, अगर ये लड़की सच में मिस्टर शाओ की असिस्टेंट होती तो ये जिया जैसी बिच की बात क्यों मानती, ये जरूर फेक है। इसके बाद वो जिया से बोली, जिया लगता है तुम कुछ ज्यादा ही ब्रेव हो, तुमने एक एक्ट्रेस हायर कर ली जो मिस्टर शाओ के असिस्टेंट होने का प्रिटेंड कर रही है। इसके बाद यिनजे शाओ ग्रुप में किसी के पास कॉल करता है और उससे कहता है, मैं ये ग्रुप का सीईओ यिनजे बोल रहा हूँ, मैं तुमसे ये पूछना चाहता हूँ कि शाओ ग्रुप का और मेरा जो कॉन्ट्रैक्ट होने वाला था क्या वो खत्म हो गया है? इस पर वो एम्प्लॉय कहता है, नहीं मैंने तो ऐसा कुछ नहीं सुना, मिस्टर शाओ तो शाइनिंग सेरेमनी में आने ही वाले हैं। कॉल कट होने के बाद यिनजे उनसे बोला, सुन लिया तुम दोनों ने, अब मैं भी देखना चाहता हूँ कि तुम दोनों कब तक अपना ये ड्रामा कंटिन्यू रखती हो। फिर हुलियांग उससे बोली, जिया मैं तुम्हें अभी भी एक चांस दे रही हूँ, अगर तुम घुटनों पर बैठकर अपनी गलती एक्सेप्ट कर लो तो मैं तुम्हें जाने दूंगी, वरना मिस्टर शाओ के आने के बाद तुम बच नहीं पाओगी। जिया बोली, मैं भी तुम्हें एक चांस देती हूँ, अगर तुम मेरे सामने घुटनों पर बैठ जाओ तो मैं तुम्हें जाने दूंगी।
तभी वहाँ पर मिस्टर शाओ आ जाता है, जिसे देखकर मिस जैंग बोली, ये मिस्टर शाओ है, ये तो वही आदमी है जिसने मुझे और कियान को स्लैप मारा था। तभी कियान कहती है, ये मिस्टर शाओ कैसे हो सकता है, ये भी जरूर कोई एक्टर होगा जो मिस्टर शाओ होने का प्रिटेंड कर रहा है। तभी असिस्टेंट जुआन बोली, तुम लोग अपने आप को समझते क्या हो, तुम लोग मिस्टर शाओ की आइडेंटिटी पर शक कर रहे हो। इसके बाद येंजे मिस्टर शाओ से बोला, मैं ये ग्रुप का सीईओ येंजे हूँ और यहाँ पर कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग्स हो गई हैं। इसके बाद मिस्टर शाओ अपने असिस्टेंट से बोला, कंपनी में मैसेज भिजवा दो कि हमने ये ग्रुप के साथ कॉन्ट्रैक्ट खत्म कर दिया है। ये सुनकर येंजे कहने लगा, मिस्टर शाओ हमारे बीच जरूर कोई मिसअंडरस्टैंडिंग हुई है, मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। तभी मिस्टर शाओ कहते हैं, मैंने तुम्हें ये टेन बिलियन का कॉन्ट्रैक्ट दिया सिर्फ जिया के कहने पर, लेकिन मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि तुम्हारी फैमिली इतनी गिरी हुई है। फिर हुलियांग मिस्टर शाओ से कहने लगी, मिस्टर शाओ आपसे मिस्टेक हो रही है, ये लड़की बस एक अगली cleaner है। फिर असिस्टेंट आकर उसे एक स्लैप मार दिए और मिस्टर शाओ उससे बोला, मिस जिया की इंसल्ट करना मतलब मेरी इंसल्ट करना, अच्छा होगा कि तुम अपने घुटनों पर बैठकर माफी मांग लो। तो हुलियांग बोली, ये इम्पॉसिबल है कि मैं इस बिच से माफी मांगू। तो मिस्टर शाओ कहता है, लगता है मुझे हु फैमिली की भी एग्जिस्टेंस खत्म करनी होगी। ये सुनकर हुलियांग जिया से माफी मांग लेती है। मिस्टर शाओ उससे घुटनों पर बैठने के लिए कहता है। फिर हुलियांग उसके सामने घुटनों पर बैठकर बोली, मिस जिया प्लीज मुझे माफ कर दो, मैं एडमिट करती हूँ कि मैं गलत थी। तभी जिया कहने लगी, क्या तुम अभी भी ये मानती हो कि वो टेन बिलियंस का प्रोजेक्ट तुमने युनसे को दिलवाया है? तभी युनसे जिया से कहने लगा, जिया सचमुच तुमने मेरी आंखें खोल दी, तुमने मिस्टर शाओ को सेड्यूस कर लिया। तभी मिस झेंग जिया को स्लैप मारने वाली होती है, लेकिन मिस्टर शाओ उसे पकड़कर धक्का मार देता है। फिर मिस झेंग कहने लगी, मिस्टर शाओ प्लीज इस लड़की पर ट्रस्ट मत करो, ये आपसे झूठ बोल रही है। तभी जिया उन्हें एक स्लैप मार देती है। यिनसे उस पर चिल्लाते हुए बोला, तुम्हारी हिम्मत कैसी उन्हें हिट करने की, वो तुम्हारी मदर इन लॉ है। जिया बोली, वो मेरी एक्स मदर इन लॉ है, मैंने पास्ट में इनके लिए काफी सेक्रीफाइस किया है, लेकिन फिर भी इन्होंने हमेशा मुझे बुली किया, लेकिन अब हमारा डिवोर्स हो चुका है तो अब ये मुझे बुली नहीं कर सकती। जिस वक्त से मैंने डिवोर्स साइन किया है उसी टाइम से मैं वैसी लड़की नहीं हूँ जैसी मैं पहले थी। इनसे बोला, तुम्हारा ये कॉन्फिडेंस इसलिए इतना बढ़ गया है ना क्योंकि तुम मिस्टर शाओ के लवर हो, लेकिन ज्यादा खुश होने की जरूरत नहीं है, तुम उनके साथ ज्यादा टाइम तक नहीं रह पाओगी, वो कुछ ही दिनों में तुम्हें भी किक कर देंगे। तभी मिस्टर शाओ उसे एक स्लैप मारते हैं और उससे कहते हैं, सभी मेंस तुम्हारे जैसे नहीं होते। फिर येंजे उससे बोला, मिस्टर शाओ मैं आपको एडवाइस दे रहा हूँ, ये लड़की आपको बेवकूफ बना रही है, ये सिर्फ एक cleaner है जिसे कुकिंग और क्लीनिंग के अलावा कुछ नहीं आता, अगर आप इसके साथ रहोगे तो आपकी सिर्फ इंसल्ट होगी। मिस्टर शाओ बोले, तुम्हें अभी जिया के बारे में पता नहीं है, एक दिन तुम्हें जरूर रिग्रेट होगा। जब मैंने मिस जिया को पहली बार देखा था तभी मुझे उन पर क्रश आ गया था, लेकिन जब मुझे पता चला कि वो मैरिड है तब मैं बहुत सैड हुआ, पर मैं तुम्हें thanks कहना चाहता हूँ जो तुमने इसे डिवोर्स दे दिया। ये सुनकर येंसे उनसे बोला, मैंने बिल्कुल एक्सपेक्ट नहीं किया था कि आपको वो लड़की चाहिए जिसे मैं छोड़ चुका हूँ। मिस्टर शाओ कहते हैं, वो इसलिए क्योंकि तुम ब्लाइंड हो। फिर येंसे उससे कहता है, जिया मैंने बिल्कुल एक्सपेक्ट नहीं किया था कि तुम मेंस को सेड्यूस करने में इतनी अच्छी हो। जिस दिन मैंने तुमसे डिवोर्स लिया उसी दिन तुम मिस्टर शाओ के पास चली गई, तुम कितनी शेमलेस हो। जिया कहने लगी, तुमने एक मिस्ट्रेस के लिए अपनी वाइफ को छोड़ दिया, तो बताओ शेमलेस कौन है? आज तुम्हारी फैमिली यहाँ खड़ी है उसका रीजन यह है कि मैंने सीक्रेटली तुम्हारी हेल्प की, लेकिन फिर भी तुम हुलियांग की नॉनसेंस बातों पर यकीन कर रहे हो और मुझ पर नहीं। तभी येंजी की मॉम कहती है, आज हमने जो भी अचीव किया है वो मेरे बेटे की मेहनत से। ये सुनकर मिस्टर शाओ कहते हैं, अच्छा मैं भी देखता हूँ ये अपनी मेहनत से क्या अचीव करता है, मैं ये अनाउंस करता हूँ कि आज से ये ग्रुप हमारा दुश्मन है। ये सुनकर उन लोगों को बहुत बड़ा शौक लगता है।
तभी हुलियांग उससे कहती है, मिस्टर शाओ प्लीज ऐसा मत करो, वो भी इस बिच के लिए। तभी मिस्टर शाओ कहते हैं, तुम्हारी हू फैमिली भी इस सिटी की सबसे टॉप फैमिलीज में आती है ना, लगता है मुझे तुम्हारे साथ भी हिसाब किताब पूरा करना होगा। इसके बाद वो दोनों वहाँ से चले जाते हैं। अगले सीन में जिया मिस्टर शाओ से कहती है, मिस्टर शाओ thanks, आपने आज मुझे प्रोटेक्ट किया। तभी मिस्टर शाओ कहते हैं, अगर मैंने आपको ऑफेंड किया हो तो I am sorry. तो जिया कहती है, कोई बात नहीं, मैं जानती हूँ कि आपने वो सब मुझे डिफेंड करने के लिए कहा। फिर मिस्टर शाओ कहते हैं, लेकिन मेरा मतलब यही था कि उसने आपको डिवोर्स दे दिया, इसका मतलब मैं आपको परस्यू कर सकता हूँ। जिया बोली, मिस्टर शाओ हम अभी अभी तो मिले हैं, क्या आपको नहीं लगता कि अभी ये सब सोचना गलत होगा? आपने मेरे लिए ये सब किया क्योंकि मैंने आपकी बिजनेस क्राइसिस में हेल्प की थी, शायद उसकी वजह से आपको मुझ पर क्रश आ गया हो, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि प्लीज आप थोड़ा सेंसिबल बनिए। फिर मिस्टर शाओ कहते हैं, I am sorry, तुम्हें अभी किसी पर्सन ने हर्ट किया इसलिए तुम अभी इस बारे में सोच नहीं सकती। फिर जिया अपने मन में कहती है, मैंने अपने तीन साल वेस्ट कर दिए, तो अब ये टाइम है कुछ अचीव करने का। अगले सीन में हुलियांग अपनी एक फ्रेंड के पास कॉल करती है और उससे कहती है, मैं तुम्हारी क्लासमेट हुलियांग बोल रही हूँ। तो उसकी फ्रेंड शैंग बोली, क्या हुआ, तुम परेशान लग रही हो? तो हुलियांग बोली, मैंने सुना है कि लू फैमिली में सक्सेशन पार्टी होने वाली है। तो शैंग कहती है, किसकी सक्सेशन पार्टी? हुलियांग बोली, क्या तुम्हें इस बारे में नहीं पता? तो शैंग कहती है, ऑफ कोर्स मुझे इस बारे में पता है, मैं इस बारे में कैसे भूल सकती हूँ। ये कहकर वो कॉल कट कर देती है और फिर अपने मन में कहने लगी, तीन साल पहले लूजिया इस फैमिली को छोड़कर चली गई थी और उसने एक पुअर लड़के से शादी कर ली। वहाँ वो एक हाउसवाइफ बनकर रह रही थी। अब उसे क्या लगता है कि वो वापस आकर इस फैमिली की हेड बन जाएगी? ये पोजीशन सिर्फ मेरी है। वहीं दूसरी ओर मिस झेंग कह रही होती है, ये सब उस हुलियांग की वजह से हुआ, उस झूठी लड़की ने हमारी फैमिली को बर्बाद कर दिया। और तुम कियान, तुम बार बार ये कहती रही कि वो सिर्फ एक्टर्स हैं, अगर हम उन्हें अफेंड ना करते तो शायद आज ये सब नहीं होता। तभी कियान कहती है, ये सब जिया की वजह से हुआ है, उसी ने हमारा मिस्टर शाओ के साथ कॉन्ट्रैक्ट खत्म करवाया और सबके सामने हमारी फैमिली का मजाक बनवा दिया। फिर मिस झेंग कहने लगी, हाँ कियान बिल्कुल सही कह रही है, उसी की वजह से शाओ फैमिली ने हमें ब्लॉक कर दिया। हमने ऐसी बिच को तीन साल तक अपने घर में रखा और आज उसने हमारी फैमिली को फंसा दिया। फिर कियान कहती है, ब्रदर हम इस मैटर को इतनी आसानी से नहीं जाने दे सकते। तो येंजे कहता है, हाँ उस बिच को इसकी कीमत चुकानी होगी, उसकी वजह से बीस बिलियन का प्रोजेक्ट हमारे हाथ से निकला है। तभी वहाँ पर हुलियांग आ जाती है, जिसे देखकर मिस झेंग गुस्से में बोली, हुलियांग तुम्हारी अभी भी इतनी हिम्मत है कि तुम हमारे सामने आ गई, बताओ तुमने हमसे झूठ क्यों बोला? फिर येंसे उस पर चिल्लाते हुए कहता है, तुमने तो कहा था कि शाओ फैमिली के साथ तुम्हारे अच्छे कनेक्शन है और ये टेन बिलियन का प्रोजेक्ट भी तुम्ही ने हमें दिलवाया है। तभी हुलियांग उसे एक स्लैप मार देती है और उससे गुस्से में कहने लगी, मैंने तुम्हारी हेल्प करने के लिए सब कुछ किया, फिर भी तुम्हें मुझसे एक्सप्लेनेशन चाहिए। खैर मुझे अब उससे भी ज्यादा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट मिल गया है। लू फैमिली, लू फैमिली की सेकंड डॉटर मेरी बेस्ट फ्रेंड है। ये सुनते ही मिस झेंग उससे बोली, मिस हु अभी भी मैंने जो भी कहा वो गुस्से में कह दिया था, तो प्लीज तुम बुरा मत मानना। फिर हुलियांग कहने लगी, तीन दिन बाद लू फैमिली एक इन्वेस्टमेंट कॉन्फ्रेंस करने वाली है, जिसमें उन्होंने सिटी की पांच टॉप फैमिलीज को बुलाया है। मुझे ऑलरेडी इनविटेशन मिल चुका है और मैं अपने साथ तुम्हें भी ले जाऊंगी। ये सुनकर इनसे कहने लगा, ये तो बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, हमने शाओ ग्रुप का दस बिलियन का कॉन्ट्रैक्ट खो दिया तो क्या हुआ, लू फैमिली इस सिटी में नंबर वन पर है, मिस्टर शाओ तो उनके जूते साफ करने के लायक भी नहीं। फिर वो हुलियांग से कहता है, मैंने अभी तुमसे इस एटीट्यूड में बात की, तुम डर तो नहीं गई?
उसके लिए मैं तुमसे माफी मांगता हूँ। तो हुलियांग कहती है, कोई बात नहीं, इस बार तुम्हें अपॉर्चुनिटी मिली है तो तुम उस जिया को अच्छे से सबक सिखाना। वहीं दूसरी ओर जिया मिस्टर शाओ से कहती है, आप ड्राइवर से यही कार रोकने के लिए कहो। तभी मिस्टर शाओ कहते हैं, जिया तुम्हारा अभी भी डिवोर्स हुआ है तो तुम कहाँ रहोगी? जिया बोली, डोंट वरी, मेरे पास रहने के लिए घर है, आप इस सिटी की टॉप फैमिली की हेड है, आपको ऐसी लड़की को लाइक नहीं करना चाहिए जिसका डिवोर्स हो चुका है, इसीलिए प्लीज आप मुझसे डिस्टेंस रखना, क्योंकि अगर किसी रिपोर्टर ने देख लिया तो प्रॉब्लम हो सकती है। मिस्टर शाओ कहते हैं, मुझे फर्क नहीं पड़ता। जिया बोली, लेकिन मुझे पड़ता है। फिर मिस्टर शाओ कहते हैं, ठीक है, मैं तुम्हारे डिसीजन की रिस्पेक्ट करता हूँ। अगले सीन में हम देखते हैं कि वहाँ काफी सारी कार आई होती है और जिया उनमें से एक कार में बैठकर चली जाती है। इसके बाद मिस्टर शाओ किसी के पास कॉल करते हैं और उसे उस कार के नंबर बताकर उसके ओनर का पता करने के लिए कहते हैं। अगले सीन में अंकल झो जिया से कहते हैं, कल की कॉन्फ्रेंस में पांच टॉप फैमिलीज आने वाली हैं और वो सब आपको देखना चाहते हैं। तो जिया कहती है, ठीक है, मैं उन सबसे मिलूंगी। तभी अंकल झो के पास किसी का कॉल आता है और कॉल कट करने के बाद वो जिया से बोले, मिस्टर शाओ हमारी कार की चेकिंग करवा रहे हैं। तो जिया कहती है, उन्हें करने दो। अगले सीन में असिस्टेंट जुआन मिस्टर शाओ से कहती है, मिस्टर शाओ मैंने उस कार के ओनर का पता कर लिया है, ये कार लू फैमिली से बिलोंग करती है। ये सुनकर मिस्टर शाओ बोले, जिया का सरनेम भी लू है, क्या ये सिर्फ एक कोइंसिडेंस है? इस पर असिस्टेंट बोली, मिस्टर शाओ क्या आपको इस पर शक है कि मिस लूजिया लू फैमिली की डॉटर है? मिस्टर शाओ बोले, तुम्हें क्या लगता है? तो जुआन कहने लगी, लू फैमिली सिटी की सबसे टॉप फैमिली में से है, अगर जिया सच में लू फैमिली की डॉटर होती तो वो एक सेकंड रेट फैमिली में शादी क्यों करती? मिस्टर शाओ बोले, तुम जो कह रही हो उसमें सेंस तो है, वैसे भी मैं उसे लाइक करता हूँ ना कि उसकी आइडेंटिटी को। तभी वहाँ पर एक लड़की आती है जो वहाँ आकर मिस्टर शाओ से कहती है, हमें मिले हुए काफी टाइम हो गया मिस्टर फियोन्से। तो मिस्टर शाओ कहते हैं, हेलो मिस लिंजी। ये सुनकर लिंजी कहने लगी, मैं तुम्हारी फियोन्सी हूँ, तुम मुझे ऐसे कैसे बुला सकते हो? मिस्टर शाओ कहते हैं, चलो अब ये बताओ तुम यहाँ क्या कर रही हो? तो लिंजी कहती है, मैं लू ग्रुप की इन्वेस्टमेंट कॉन्फ्रेंस में पार्टिसिपेट करने आई हूँ, लेकिन उससे भी इम्पोर्टेंट एक और चीज़ है, वो है तुमसे एंगेजमेंट करना। इस पर मिस्टर शाओ कोई रिप्लाई नहीं देते। तो लिंजी कहने लगी, तुम इतना हेजिटेट क्यों हो रहे हो? क्या उस लड़की की वजह से? कल रात तुम जिसके साथ थे, जिसकी वजह से तुमने ये ग्रुप के साथ अपना टेन बिलियन का कॉन्ट्रैक्ट खत्म कर दिया, मैं जानना चाहती हूँ कि उस लड़की के साथ तुम्हारी क्या रिलेशनशिप है। मिस्टर शाओ बोले, मेरा उसके साथ क्या रिलेशनशिप है उससे तुम्हारा कोई लेना देना नहीं। लिंजी कहती है, मेरा कैसे लेना देना नहीं है, मैं तुम्हारी फियांसी हूँ, क्या तुम मुझे चीट करना चाहते हो? मिस्टर शाओ बोले, तुम जानती हो ना कि हम किस एरा में जी रहे हैं, अभी हमारी शादी नहीं हुई है तो मुझे तुम्हें चीट करने की कोई जरूरत नहीं, मैं बस तुम्हें इतना बताना चाहता हूँ कि हम दोनों सूटेबल नहीं है। लिंजी बोली, तुम मुझे नीचा दिखाना चाहते हो, लेकिन तुम्हें मुझसे एंगेजमेंट करनी होगी, तुम मुझसे बचकर नहीं जा सकते। मिस्टर शाओ कहते हैं, क्यों? तो लिंजी कहने लगी, क्योंकि हमारी लिन फैमिली तुम्हारी फैमिली से ज्यादा स्ट्रांग है। मिस्टर शाओ बोले, तुम मुझे धमकी दे रही हो? तो लिंजी कहने लगी, I am sorry, मैं अभी थोड़ा इमोशनल हो गई थी, मैं इस टाइम लू फैमिली की इन्वेस्टमेंट सेरेमनी के लिए आई हूँ, अगर हमें लू फैमिली का फेवर मिल गया तो मेरी फैमिली और भी ज्यादा स्ट्रांग हो जाएगी, क्योंकि मिस लू बिजनेस वर्ल्ड की क्वीन है। अगर हमारा लू फैमिली के साथ अच्छा रिलेशन हुआ तो हमारी फैमिली को और भी ज्यादा पावर्स मिल सकती हैं, और अगर तुम मुझसे शादी कर लो तो ये तुम्हारी फैमिली के लिए भी बहुत अच्छा होगा। ये सुनकर मिस्टर शाओ कहते हैं, तो तुम चाहती हो कि मैं अपने बिजनेस को बढ़ाने के लिए तुमसे शादी करूँ?
सॉरी बट मैं ये नहीं कर सकता, वैसे भी मैं एक लड़की को लाइक करता हूँ। ये सुनकर लिंजी कहती है, वही लड़की जिसका डिवोर्स हो चुका है और उसके हस्बैंड ने उसे धक्के मारकर घर से बाहर निकाल दिया, तुम मुझे उस लड़की के साथ कंपेयर कर रहे हो, मैं उसे छोड़ूंगी नहीं। मिस्टर शाओ बोले, उसे टच करने की हिम्मत भी मत करना। तो लिंजी कहती है, मैं हिम्मत करती हूँ या नहीं ये तुम खुद ही देख लेना। ये कहकर वो वहाँ से चली गई। इसके बाद मिस्टर शाओ अपने मन में कहता है, क्या जिया लू फैमिली की डॉटर है? नहीं, ऐसा कैसे हो सकता है। इसके बाद हमें इन्वेस्टमेंट सेरेमनी का सीन दिखाया जाता है जिसमें यिनजे की पूरी फैमिली आई हुई थी और एक मैनेजर उससे कहती है, आप मिस हुलियांग के स्पेशल गेस्ट हैं, मिस हु भी थोड़ी देर में आती होंगी। फिर वो वहीं बैठकर उसका वेट करने लगते हैं। तभी वो वहाँ जिया को आते हुए देखते हैं और बहुत गुस्से में उसके पास जाते हैं। तो जिया उनसे बोली, तुम लोग मुझे यहाँ भी मिल गए, कितना बैड लक है। तभी मिस झेंग गुस्से में कहने लगी, तुमने मिस्टर शाओ के साथ हमारा कॉन्ट्रैक्ट खत्म करवाया, जबकि हम तीन साल से तुम्हें खाना और कपड़े दे रहे थे, फिर भी तुमने बाहर किसी मैन को सेड्यूस कर लिया और हमारी फैमिली की रेपुटेशन खराब की। फिर कियान उससे बोली, तुम मिस्टर शाओ के लवर हो, इस बात के लिए खुद को बहुत महान मत समझो। आज हुलियान हमें लू फैमिली से कांटेक्ट करवाने वाली है। तो जिया बोली, हुलियांग तुम लोगों से एक बार पहले भी झूठ बोल चुकी है, फिर भी तुम उस पर यकीन कर रहे हो। तभी यंजी उससे कहता है, तुम मुझसे डिवोर्स लेकर कुछ ज्यादा ही एक्साइटेड हो, तुम मिस्टर शाओ से जानबूझकर मिली, आखिर तुम चाहती क्या हो? जिया कहती है, आज मैं यहाँ मिस्टर शाओ की वजह से नहीं आई, बल्कि मुझे यहाँ का इनविटेशन मिला है। कियान बोली, प्रिटेंड करना बंद कर दो, इस होटल में नॉर्मल लोगों की एंट्री अलाउ नहीं है। फिर जिया उनसे कहती है, मुझे तुम तीनों इडियट्स पर हंसी आ रही है, जो पांच टॉप फैमिलीज आज यहाँ आने वाली है वो मुझसे मिलने आई हैं। यिनसे कहने लगा, तुम कितनी शेमलेस हो, झूठ बोलने की भी कोई लिमिट होती है, तुम्हारी तो इस होटल में आने की भी औकात नहीं है, तुम जरूर यहाँ आकर मेरी अटेंशन पाना चाहती हो, लेकिन मेरे और तुम्हारे स्टेटस में बहुत फर्क है। मैं तुमसे लास्ट बार कह रहा हूँ, तुम इस होटल से वापस चली जाओ, वरना तुम यहाँ रुककर पांच टॉप फैमिलीज को ऑफेंड करोगी। जिया बोली, आज मैं यहीं रुकूंगी, देखती हूँ किसमें मुझे यहाँ से बाहर निकालने की हिम्मत है। तभी वहाँ होटल की मैनेजर आकर कहती है, यहाँ ये सब क्या चल रहा है? तो कियान बोली, मैंने सुना है कि आज इस होटल में सिर्फ पांच टॉप फैमिलीज का आना ही अलाउ है, ये पब्लिक के लिए ओपन नहीं है। फिर ये क्लीनर यहाँ क्या कर रही है? मिस झेंग कहती है, ये ऐसी बिच है जिसको हमारी फैमिली ने धक्के मारकर बाहर निकाल दिया था। ये सुनकर मैनेजर वहाँ पर सिक्योरिटी को बुलाती है और उनसे कहती है, ये लड़की होटल में ट्रबल कर रही है, अगर ये खुद से यहाँ से ना जाए तो इसे धक्के मारकर बाहर निकाल देना। जिया बोली, मैनेजर लियो, मैं आपको एडवाइस दे रही हूँ, मुझे यहाँ से बाहर निकालने से पहले एक बार अच्छे से सोच लो। तभी कियान मैनेजर से बोली, मैनेजर आप अभी भी खड़ी क्यों हैं? ये लड़की आपको धमकी दे रही है, आप इसे बाहर क्यों नहीं निकाल देती? तभी मैनेजर कहने लगी, मिस जिया तुम बहुत एरोगेंट हो, इसीलिए अब मुझे रूड बनने के लिए ब्लेम मत करना, सिक्योरिटी गार्ड इसे बाहर निकालो। तभी जिया उन्हें अपना इन्विटेशन दिखाती है और मैनेजर से कहती है, मैनेजर लियो, मैं आपको एम्बेरस नहीं करना चाहती, मुझे आज के लिए इनवाइट किया गया है और ये रहा मेरा इनविटेशन। इस सिटी की पांच टॉप फैमिलीज ने मुझे इनवाइट किया है और ये एक स्पेशल इनविटेशन है। तभी कियान उसके हाथ से वो इनविटेशन ले लेती है और उससे कहती है, लगता है तुमने यहाँ आने के लिए काफी एफर्ट्स लगाए हैं, लेकिन मैंने तो कभी नहीं सुना कि किसी को यहाँ आने के लिए स्पेशल इन्विटेशन मिलता है। फिर मैनेजर कहती है, मैं इस होटल में दो साल से मैनेजर हूँ, मैंने भी ऐसे रूल के बारे में कभी नहीं सुना। जिया कहने लगी, इस इनविटेशन में पांच टॉप फैमिलीज की सील्स हैं, तुम ही देख लो ये फेक है या नहीं। फिर कियान उस इनविटेशन को मैनेजर को देती है और उससे उनमें सील्स चेक करने के लिए कहती है। तभी मैनेजर बोली, चेक करने की कोई जरूरत नहीं है, एक ऐसी लड़की जिसके हस्बैंड ने उसे धक्के मारकर घर से बाहर निकाल दिया, वो हमारी होटल की गेस्ट हो ही नहीं सकती। कियान कहती है, फिर भी एक बार चेक कर लो, क्या पता इसमें सच में सील्स हो। मैनेजर बोली, ऐसी सील्स तो ये थोड़े पैसे देकर फेक भी लगवा सकती है। ये कहकर वो उस इनविटेशन को फाड़ देती है और फिर सिक्योरिटी गार्ड से जिया को वहाँ से बाहर निकालने के लिए कहती है। तभी उन्हें एक आवाज आती है, मैं भी देखता हूँ कौन इसे यहाँ से बाहर निकालता है। ये आवाज मिस्टर शाओ की थी। उसे देखकर मिस झेंग कहने लगी, इस बिच की हिम्मत कैसे हुई जो ये अपने लवर को भी यहाँ ले आई। तभी मिस्टर शाओ कहते हैं, मैं ये जानने के लिए क्यूरियस हूँ कि अब तो तुम्हें मेरी आइडेंटिटी भी पता है, फिर तुम मुझसे इतने एटीट्यूड में कैसे बात कर सकती हो। तो कियान कहने लगी, भले ही तुम एक टॉप बिजनेसमैन हो, लेकिन आज यहाँ पर तुमसे भी बड़े बिजनेसमैन आने वाले हैं जिनके आगे तुम चींटी भी नहीं, और हुलियांग हमें उनसे इंट्रोड्यूस करवाएगी। फिर मैनेजर बोली, थोड़ी देर में यहाँ के मेन गेस्ट आने वाले हैं, मैं तुम दोनों को यहाँ से धक्के मारकर बाहर निकाल दूँ तो मुझे ब्लेम मत करना। फिर वो सिक्योरिटी से उन दोनों को बाहर निकालने के लिए कहती है। तभी मिस्टर शाओ उससे बोला, मैं शाओ ग्रुप का प्रेसिडेंट मिस्टर शाओ हूँ, क्या तुम मुझे जानती नहीं? तो मैनेजर बोली, ऑफ कोर्स मैं आपको जानती हूँ, लेकिन मैं इतनी बड़ी होटल की मैनेजर हूँ, मुझे फर्क नहीं पड़ता कि तुम कौन हो। फिर सिक्योरिटी गार्ड्स उन्हें बाहर निकालने के लिए आते हैं। तभी जिया उनसे कहती है, पहले मुझे एक कॉल करना है। ये कहकर वो मिस्टर वू नाम के एक आदमी के पास कॉल करती है। तो वो आदमी कहता है, मिस जिया क्या आप होटल में पहुंच गई? जिया कहती है हाँ, लेकिन यहाँ कुछ लोग मेरे लिए ट्रबल कर रहे हैं और यहाँ की मैनेजर भी मेरे साथ बहुत गलत बिहेव कर रही है। इस पर मिस्टर वू कहते हैं, मिस जिया आप मुझे पाँच मिनट का टाइम दो, मैं खुद वहाँ आ रहा हूँ। लेकिन जिया कहती है, मैं तुम्हें तीन मिनट का टाइम दे रही हूँ, अगर तुम तीन मिनट में यहाँ नहीं आए तो फिर मुझे ब्लेम मत करना। तभी वहाँ की मैनेजर कहने लगी, मिस्टर वू इस होटल के जनरल मैनेजर है, तुम्हारी हिम्मत कैसी उनसे ऐसे बात करने की। फिर वो सिक्योरिटी से उन दोनों को फिर से बाहर निकालने के लिए कहती है, लेकिन मिस्टर शाह उनके साथ फाइट करने लगते हैं। तभी मैनेजर कहती है, भले ही आप इस सिटी के टॉप बिजनेसमैन हो, लेकिन इस होटल में किसी का भी फाइट करना अलाउ नहीं है। ये कहकर वो सिक्योरिटी डिपार्टमेंट के ओनर को बुलाती है और उससे उन दोनों की कंप्लेन करती है। लेकिन तभी वहाँ पर मिस्टर वू आ जाते हैं। तो मैनेजर उनसे बोली, मिस्टर वू आप यहाँ क्यों आए हैं? इस पर मिस्टर वू कहते हैं, अगर मैं नहीं आता तो पता कैसे चलता कि तुमने यहाँ क्या किया है। तो मैनेजर बोली, I am sorry mister Wu, इसमें मेरी गलती थी जो मैंने इन दोनों लोगों को अंदर आने दिया। तभी मिस्टर वू उसे एक स्लैप मार देते हैं और वो जिया के सामने घुटनों पर बैठकर बोले, I am sorry miss लू। ये देखकर मैनेजर बोली, ऐसा कैसे हो सकता है, मिस्टर वू इस होटल के जनरल मैनेजर है, वो इस लड़की के सामने घुटनों पर कैसे बैठ सकते हैं। फिर मिस्टर वू जिया से बोले, अब आप बताइए मैं इसे क्या पनिशमेंट दूं? तो जिया कहने लगी, इसने मेरा इनविटेशन लेटर फाड़ दिया और फिर सिक्योरिटी गार्ड से हमें बाहर निकलवाने के लिए कहा। ये सुनकर मिस्टर वू उससे गुस्से में बोले, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई ये करने की? तो मैनेजर कहती है, मैं तो आपके इंस्ट्रक्शंस को फॉलो कर रही थी। तभी मिस्टर वू उसे एक और स्लैप मारते हैं और फिर वहाँ ऑर्डर देते हैं कि इस लड़की का नाम पूरी होटल इंडस्ट्री से ब्लैक लिस्ट करवा दो। फिर सिक्योरिटी गार्ड्स उसे पकड़ कर ले जाते हैं और फिर मिस्टर वू जिया से माफी मांगते हैं। इसके बाद कियान कहने लगी, ये लड़की एक बिच है जिसे हमारी फैमिली ने धक्के मारकर बाहर निकाल दिया था, मैं इसकी कभी रिस्पेक्ट नहीं करूंगी।
तभी मिस्टर वू उससे बोले, इस सिटी की पांच टॉप फैमिलीज की भी औकात नहीं है इनके सामने मुंह खोलने की। फिर सिक्योरिटी गार्ड उन लोगों को भी पकड़ लेते हैं और इसके बाद मिस्टर शाओ और जिया अंदर चले गए। तभी मैनेजर वो जिया से कहता है, होटल के टॉप फ्लोर पर आपके लिए एक वीआईपी रूम बुक किया गया है, आप वहाँ जाइए और इन लोगों को मैं देख लूंगा। फिर जिया वहाँ चली जाती है। अगले सीन में हम हुलियांग को देखते हैं जो एक लिफ्ट में जा रही होती है। तभी एक आदमी उससे बोला, ये लिफ्ट सिर्फ आज के स्पेशल गेस्ट के लिए है, तो प्लीज आप किसी ऑर्डिनरी लिफ्ट से चली जाइए। ये सुनकर हुलियांग वहाँ से जाने लगती है। तभी उस लिफ्ट से मिस जिया बाहर आती है। हुलियांग उसे देखकर बोली, ये जिया थी? नहीं, मुझसे ही देखने में मिस्टेक हो गई, वो गार्बेज लड़की यहाँ कैसे आ सकती है। वहीं दूसरी ओर हम देखते हैं कि सिक्योरिटी गार्ड ये फैमिली को वहाँ से निकाल रहे होते हैं। तभी यिनसे उससे कहता है, हम यहाँ के गेस्ट हैं, हमें मिस हुलियांग ने इनवाइट किया है। तो मिस्टर वू कहते हैं, हुलियांग और मिस लू का कोई कंपैरिजन नहीं। तभी वहाँ पर हुलियांग आ जाती है और वो मिस्टर वू से बोली, तुम इन लोगों को यहाँ से बाहर निकाल रहे हो, लेकिन अभी मैंने उस बिच लूजिया को यहाँ देखा। ये सुनकर मिस्टर वू उसे एक स्लैप मारते हैं और उससे कहते हैं, अपना मुंह बंद रखो, मिस लू के बारे में तुम ऐसे कैसे बोल सकती हो, वो चाहे तो पूरी हू फैमिली को डिस्ट्रॉय कर सकती है। फिर हुलियांग उससे कहने लगी, तुम इस होटल के सिर्फ एक मैनेजर हो, तुम जानते भी हो मैं कौन हूँ, और तुम्हें क्या लगता है कि तुम उस लड़की को सेव कर पाओगे जिसके हस्बैंड ने उसे धक्के मारकर घर से बाहर निकाल दिया। तो मिस्टर वू बोले, मैं अभी भी सेम बात कहूँगा, तुम मिस लू के जूते साफ करने के लायक भी नहीं हो, इसीलिए अभी के अभी यहाँ से निकलो। ये सुनकर हुलियांग कहती है, ठीक है मिस्टर वू, आज हमारे साथ जो हुआ है उसे मैं हमेशा याद रखूंगी, देखो मैं क्या करती हूँ। ये कहकर वो ये फैमिली को साथ लेकर वहाँ से चली गई। वहाँ से बाहर आने के बाद यिनसे उनसे कहता है, क्या जिया को सच में यहाँ की टॉप फैमिलीज ने इनवाइट किया है? तो उसकी मॉम बोली, उस लड़की का कोई बैकग्राउंड नहीं है। तभी हुलियांग बोली, अगर उसका कोई बैकग्राउंड होता तब भी उसे लू ग्रुप से कभी कंपेयर नहीं किया जा सकता। फिर कियान कहती है, मॉम मुझे ऐसा लगता है कि आपने पहले जो कहा था वो बिल्कुल सही था, इस बिच ने सिटी के सभी हाउस होल्डर्स को सेड्यूस किया है। तो उसकी मॉम कहने लगी, अगर मुझे पहले पता होता कि अपनी बॉडी को इस तरह बेच देती है तो मैं कब का ही इसका और यिनजे का डिवोर्स करवा देती। तभी मिस्टर शाह वहाँ आकर बोले, क्या तुम्हारी फैमिली कभी ब्रश नहीं करती? तुम लोगों के मुंह से हमेशा गंदी स्मेल आती है। इस पर मिस झेंग कहती है, तुम अपने आप को समझते क्या हो, लगता है तुम्हें भी यहाँ से हमारी तरह बाहर निकाल दिया। फिर कियान बोली, मुझे लगता है कि तुम्हें भी उस बीच में इंटरेस्ट है, लेकिन जब तुमने उसे चार और आदमियों के साथ देखा तो तुम्हें अनकंफर्टेबल फील हुआ होगा। ये सुनकर मिस्टर शाह उसे एक स्लैप मार देता है और उससे कहता है, तुम भी एक लड़की हो, तुम किसी दूसरी लड़की के बारे में ऐसा कैसे बोल सकती हो? फिर हुलियांग उससे कहती है, मिस्टर शाह मैं आपको बता देना चाहती हूँ कि मैं आपसे डरती नहीं हूँ। मिस्टर शाह कहने लगे, लगता है अब तुम्हें कोई नया प्लान मिल गया। हुलियांग कहती है, हाँ, आज रात यहाँ पर जो चार टॉप फैमिलीज आई हैं मैंने उनसे बात की है और उन्होंने मुझसे प्रॉमिस किया है कि वो हमें इन्वेस्टमेंट फेयर में पार्टिसिपेट करने देंगे। फिर कियान मिस्टर शाह से कहती है, भले ही तुम एक बड़े बिजनेसमैन हो, लेकिन इन चार टॉप फैमिलीज के सामने कुछ भी नहीं। तभी जिया वहाँ कर बोली, तुमने कहा कि तुमने चार टॉप फैमिलीज के ओनर से बात की है, लेकिन मैंने तो तुम्हें नहीं देखा। ये सुनकर कियान कहने लगी, तुम पहले भी झूठ बोल रही थी कि चार टॉप फैमिलीज ने तुम्हें इन्वाइट किया है और अब फिर से यहाँ आकर झूठ बोल रही हो। तभी जिया कहने लगी, मैं बस वो कह रही हूँ जो मैंने सुना है, इसीलिए मैं तुम्हें बताना चाहती हूँ कि तुम लोग इन्वेस्टमेंट फेयर में पार्टिसिपेट नहीं कर सकते। यिनसे कहता है, तुम इतना कॉन्फिडेंस के साथ कैसे कह सकती हो? तुम्हारी जैसी लड़की को हाई सोसाइटी के बारे में कुछ पता भी है? तुम्हें क्या लगता है कि तुम अपनी बॉडी को सेल करके टॉप पर पहुंच जाओगी? तुम अपने ही सयास तरीके से सिर्फ एक छोटे से बॉस से डील कर सकती हो, लेकिन चार रॉयल फैमिली से नहीं। जिया बोली, तुम कहना क्या चाहते हो? यिनसे कहने लगा, ठीक है मैं तुम्हें क्लियरली बताता हूँ, भले ही तुम इतनी लकी हो कि तुम चार रॉयल फैमिलीज की लवर बन गई, लेकिन उनके लिए सिर्फ तुम एक प्ले थिंग हो। जिया कहती है, मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि तुम मेरे बारे में ऐसा सोचते हो, अच्छा हुआ कि मैंने तुम्हें डिवोर्स दे दिया। मिस झेंग बोली, क्या कहा तुमने? तुमने मेरे बेटे को डिवोर्स दिया है, ये मत भूलो कि हमारी फैमिली ने तुम्हें धक्के मार कर निकाला है। फिर यिनसे बोला, तुम कह रही हो कि हम इन्वेस्टमेंट फेयर में एंटर नहीं कर सकते, ठीक है परसों तक वेट करो, जब हम इन्वेस्टमेंट फेयर में एंटर करेंगे तब तुम्हारे एक्सप्रेशंस देखने लायक होंगे। हुलियांग उससे बोली, हमें ऐसे लोगों से बहस करने की कोई जरूरत नहीं है जो अपनी बॉडी को सेल करके पैसे कमाते हैं। ये सुनकर मिस्टर शाओ को बहुत गुस्सा आता है, लेकिन जिया उन्हें रोक देती है। फिर हुलियांग उन दोनों से बोली, मुझे लगता है एक बिच को डॉग ही लाइक कर सकता है, तो तुम दोनों एक दूसरे के लिए परफेक्ट मैच हो। ये कहकर वो वहाँ से चले जाते हैं। उनके जाने के बाद मिस्टर शाओ जिया से बोले, तुम इन लोगों के बारे में सोचकर परेशान मत हो, ऐसे लोगों को तुम्हें जल्द से जल्द अपनी लाइफ से निकाल देना चाहिए। वैसे क्या तुम एक बार मेरे बारे में सोच सकती हो? क्योंकि हुलियान ने अभी जो कहा वो सही था, हम दोनों एक जैसे हैं, एक तरह से वो हमारी तारीफ करके गई है। जिया कहने लगी, मिस्टर शाओ प्लीज आप मेरा मजाक बनाना बंद करो, आप एक सिंगल पर्सन है और मैं एक डिवोर्सी वुमेन। मिस्टर शाओ बोले, मैं मजाक नहीं कर रहा, मुझे इस बात से फर्क नहीं पड़ता कि तुम्हारा डिवोर्स हुआ है, यिनसे तुम्हारी केयर नहीं करता था, लेकिन मैं तुम्हें हमेशा अच्छे से ट्रीट करूंगा। जिया कहने लगी, मिस्टर शाओ मैंने पहले भी आपको बताया था कि मैं अभी इस बारे में नहीं सोचना चाहती। इस पर मिस्टर शाओ बोले, ठीक है मुझे तुम्हारा बैकअप बनने में कोई दिक्कत नहीं, लेकिन मैं तुम्हारा हमेशा वेट करूंगा, अगर तुम दोबारा प्यार करना चाहो तो मेरे बारे में सोच सकती हो। जिया बोली, मैं नहीं चाहती कि आपको कोई झूठी होप दूं। बाय the way क्या आपको इन्वेस्टमेंट फेयर का इनविटेशन मिला है? तो मिस्टर शाओ कहते हैं हाँ, लेकिन मेरा जाने का कोई इरादा नहीं है, क्योंकि उसमें चाइना की टॉप टेन फैमिलीज आने वाली हैं, तो लू फैमिली उन्हीं के साथ कॉपरेशन करेगी। जिया बोली, मिस्टर शाओ क्या आप डर गए? तो मिस्टर शाओ कहता है, हाँ मैं डरपोक हूँ। फिर जिया कहने लगी, मुझे भी इन्विटेशन मिला है और मैं वहाँ जाना चाहती हूँ। मिस्टर शाओ बोले, क्या तुम्हारा जाना जरूरी है? जिया कहती है, आपको क्या लगता है कि मैं एक डिवोर्सी लड़की हूँ तो इन्वेस्टमेंट फेयर में नहीं जा सकती? मिस्टर शाओ बोले, तुम गलत समझ रही हो, मैं बस इतना कह रहा हूँ कि क्या ऐसा हो सकता है कि तुम वहाँ नहीं जाओ, क्योंकि वहाँ तुम्हारी जान को खतरा हो सकता है। ये सुनकर जिया बोली, मुझे किससे खतरा होगा? तो मिस्टर शाओ कहते हैं, वो फैमिली की बेटी लिंजी से। जिया बोली, मैं तो उसे जानती भी नहीं, फिर वो मुझे हर्ट क्यों करेगी? मिस्टर शाओ कहने लगे, पहले मेरी उसके साथ एंगेजमेंट हुई थी, लेकिन मैं उसे लाइक नहीं करता। उसने कहीं से सुना कि साइनिंग सेरेमनी में मैंने तुम्हारी हेल्प की थी। जिया बोली, अच्छा तो उसे लगता है कि हमारे बीच कोई रिलेशनशिप है, इसीलिए वो मुझे हर्ट करना चाहती है। तो मिस्टर शाओ कहते हैं, हाँ।
वो एक एरोगेंट लड़की है, इसीलिए मैं इन्वेस्टमेंट फेयर में नहीं जाना चाहता, क्योंकि वो भी वहाँ आने वाली है। लेकिन अगर तुम्हें जाना है तो फिर मैं भी जाऊंगा, लेकिन तुम्हें वहाँ मेरी गर्लफ्रेंड बनकर जाना होगा। जिया इसके लिए हाँ कह देती है। बाय the way मुझे इन्वेस्टमेंट फेयर के लिए एक नई ड्रेस खरीदनी है, तो क्या आप मुझे कंपनी देने के लिए चलेंगे? मिस्टर शाओ इसके लिए हाँ कह देते हैं। तभी वहाँ जिया की कार आ जाती है, तो वो उसे बाय बोलकर वहाँ से चली गई। फिर मिस्टर शाओ अपने मन में बोले, फिर से इसे पिक करने के लिए लू फैमिली की कार आई है, अब तो मैं तुम्हारी आइडेंटिटी जानने के लिए और भी ज़्यादा क्यूरियस हूँ। अगले सीन में हम देखते हैं कि वो दोनों साथ में शॉपिंग पर आए होते हैं और तभी वहाँ पर हुलियांग भी ये फैमिली को लेकर आती है। तभी मिस झेंग उसे इतनी बड़ी शॉप में लाने के लिए thanks कहती है। तो हुलियांग कहने लगी, आंटी मैं यिनजे से शादी करने वाली हूँ, तो अब से मैं आपकी डॉटर इन लॉ हूँ, इसलिए आपको thanks कहने की कोई जरूरत नहीं। तभी कियान बोली, उधर देखो जिया भी यहाँ आई हुई है। फिर वो तीनों जिया के पास जाती है और हुलियांग उससे कहने लगी, ये स्टोर एक टॉप ड्रेस ब्रांड है जिसकी एक ड्रेस का प्राइस ही मिलियंस में होता है, क्या तुम जैसी गरीब लड़की इसे अफोर्ड कर सकती है? फिर कियान उससे कहती है, मिस्टर शाओ मैं आपको एक सीक्रेट बताती हूँ, परसों जब हम लू फैमिली के साथ कोऑपरेशन करेंगे तब हम शाओ फैमिली को रिप्लेस कर देंगे और इस सिटी की सबसे टॉप फैमिली बन जाएंगे। ये सुनकर मिस्टर शाओ कहने लगे, मुझे सच में ऐसा लगता है कि तुम्हारी फैमिली के दिमाग में कुछ गड़बड़ है। तभी जिया मिस्टर शाओ से बोली, मुझे ये वाली ड्रेस पसंद है। तो वहाँ की एम्प्लॉय कहती है, आपका टेस्ट बहुत अच्छा है, ये ड्रेस हमारे स्टोर की सबसे टॉप ड्रेस है जिसे फ्रांस के डिजाइनर्स ने डिजाइन की है। फिर मिस्टर शाओ बोले, अगर तुम्हें ये पसंद है तो इसे ले लो। लेकिन तभी हुलियांग बोली, ये ड्रेस तुम पर सूट नहीं करेगी, भले ही तुमने अपनी बॉडी सेल करके पैसे अर्न कर लिए हों, लेकिन क्या तुम्हें लगता है कि ये इस ड्रेस को तुम्हारी जैसी लड़की को बेचेंगे? ये सुनकर वहाँ की एम्प्लॉय बोली, मिस लू हम सच में ये ड्रेस ऐसे कस्टमर्स को बेचते हैं जिनकी रेपुटेशन अच्छी हो, लेकिन मैं इस लड़की की बात पर यकीन नहीं कर सकती। ये सुनकर कियान उससे बोली, क्या मतलब है तुम्हारा, ये हू फैमिली की डॉटर है और आप इस पर यकीन नहीं करेंगी। फिर हुलियांग कहने लगी, जिया तुम ऐसी लड़की हो जो डिवोर्स वाले दिन से ही किसी की मिस्ट्रेस बन गई, क्या तुम्हें लगता है कि ब्रांड तुम पर सूट करेगा? इस पर जिया कहती है, मिस्ट्रेस वर्ड तुम पर सूट करता है, तुम जैसी मिस्ट्रेस जिसने किसी और का घर बर्बाद किया हो वो मुझसे खुद को कंपेयर कर रही है। फिर हुलियांग बोली, यहाँ यिनजे की मॉम और उसकी सिस्टर आई हुई है, मैं बहुत जल्दी इनकी फैमिली में शादी करूंगी और इनकी डॉटर इन लॉ बन जाऊंगी। इस पर मिस झेंग कहने लगी, एक वक्त था जब तुम मेरी डॉटर इन लॉ थी, लेकिन तुम ऐसी जगह पर आने के लिए क्वालिफाइड नहीं हो, इसलिए अच्छा होगा कि तुम यहाँ से चली जाओ। हुलियांग बोली, आंटी आप इन्हें इतनी जल्दी यहाँ से मत निकालिए, मैं अभी इन्हें कुछ दिखाना चाहती हूँ। फिर वो वहाँ की एम्प्लॉय से कहती है, तुम इस स्टोर की कोई भी ड्रेस इसे नहीं बेचोगी। ये कहकर वो उसे अपने सारे पैसे दे देती है। तभी जिया कहती है, अब मुझे ये ड्रेस नहीं चाहिए। इस बात पर हुलियांग उसकी इंसल्ट करने लगती है। तभी मिस्टर शाओ बोले, इसने कहा कि अब इसे ये ड्रेस नहीं चाहिए, लेकिन मैं इसके लिए पूरे स्टोर को खरीद रहा हूँ, सिर्फ ये स्टोर नहीं बल्कि मैं चाइना के सबसे टॉप ब्रांड को भी खरीद लूंगा। ये सुनकर मिस झेंग उसका मजाक बनाते हुए बोली, ये इस साल का सबसे बड़ा जोक है। फिर हुलियांग कहती है, ये एक टॉप लग्जरी ब्रांड है जिसकी कीमत सौ मिलियन से कम नहीं होगी, मुझे नहीं लगता कि तुम एक मिस्ट्रेस पर इतने पैसे खर्च करोगे। इस पर मिस्टर शाओ बोले, तुम्हें इस बात की फिक्र करने की कोई जरूरत नहीं। फिर वो किसी के पास कॉल करता है और उससे कहता है, मुझे इस सिटी का सबसे टॉप लग्जरी ब्रांड चाहिए तीन मिनट के अंदर। लेकिन वो आदमी उसे कुछ कहता है जिसे सुनकर मिस्टर शाओ शॉक्ड हो जाते हैं। फिर हुलियांग बोली, क्या हुआ, नहीं खरीद पाए ना, क्योंकि ये ब्रांड लू ग्रुप का है, तो वो इसे तुम जैसे लोगों को इतनी आसानी से कैसे बेच सकते हैं। इस पर जिया उससे बोली, तुम सिर्फ लू ग्रुप की जनरल मैनेजर हो, तो तुम लू ग्रुप के बारे में कुछ भी कैसे बोल सकती हो? इसके बाद वहाँ की एम्प्लॉय बोली, मिस जिया प्लीज आप यहाँ से चली जाइए, हम अपने इस ब्रांड को आपको नहीं बेच सकते। फिर जिया उसे एक मिनट रुकने के लिए कहती है और किसी के पास कॉल करती है। तभी वहाँ मिस्टर शाओ की असिस्टेंट आती है और उनसे कहती है, लू ग्रुप आपको इसे 500 मिलियन में बेचने के लिए तैयार है, आपको इसके लिए ट्रांसफर कॉन्ट्रैक्ट पर साइन करना होगा। मिस्टर शाओ उसे देखकर बोले, 500 मिलियन ये ज्यादा महंगा नहीं है। हुलियांग कहने लगी, लेकिन इस ब्रांड की कीमत तो 800 मिलियन है। इसके बाद एम्प्लॉय के पास किसी का कॉल आता है। फिर वो उन लोगों से कहती है, इस ब्रांड को जियो ग्रुप ने 500 मिलियन युआन में खरीद लिया है। ये सुनकर हुलियांग कहने लगी, ये तो बस एक बिच है, तुम इस पर इतना पैसा कैसे खर्च कर सकते हो? फिर मिस्टर शाओ जिया से कहते हैं, मुझे क्लोथ्स इंडस्ट्री में ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं है, तो मैं इस कंपनी को तुम्हें दे रहा हूँ। जिया उसे एक्सेप्ट कर लेती है। फिर वो एम्प्लॉय से बोली, क्या अब से ये स्टोर मेरा है? तो एम्प्लॉय कहती है, हाँ अब से आप ही इसकी बॉस हैं। फिर जिया बोली, तो फिर इस स्टोर में इनके जैसे डॉगीज का आना अलाउ नहीं है। ये सुनकर हुलियांग उससे कहती है, कल जब इन्वेस्टमेंट फेयर में लू ग्रुप हमारे साथ कॉन्ट्रैक्ट साइन करेगा तब तुम्हारा सारा घमंड उतर जाएगा। इस पर जिया कहने लगी, तुम्हारी फैमिली तो इन्वेस्टमेंट फेयर में पार्टिसिपेट करने के भी लायक नहीं है। हुलियांग बोली, तुम्हें क्या लगता है कि तुम्हारा सरनेम लू है तो तुम ही इस इन्वेस्टमेंट फेयर का डिसीजन लोगी? इस पर जिया कहती है, हाँ इस इन्वेस्टमेंट फेयर का डिसीजन मैं ही लूंगी। फिर मिस्टर शाह उस एम्प्लॉय से बोले, तुम्हारी नई बॉस को ये लोग हरेश कर रहे हैं और तुम खड़े हुए देख रही हो। फिर वो एम्प्लॉय वहाँ पर सिक्योरिटी गार्ड्स को बुलाती है और वो सिक्योरिटी गार्ड उन तीनों को ले जाकर बाहर फेंक देते हैं। बाहर आकर मिस झेंग कहने लगी, मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि इस बीच पर मिस्टर शाओ 500 मिलियन खर्च कर देंगे। कियान कहती है, कहीं जिया सच में किसी अच्छे बैकग्राउंड से तो नहीं? लेकिन हुलियांग बोली, ऐसा कैसे हो सकता है, अगर वो सच में अच्छे बैकग्राउंड से होती तो तुम्हारी फैमिली में तीन साल तक हाउसवाइफ बनकर क्यों रहती? मिस झेंग बोली, हाँ तुम बिल्कुल सही कह रही हो, तुम्हारे साथ उसका कोई कंपैरिजन नहीं। फिर कियान कहती है, लेकिन मुझे इस ब्रांड के कपड़े खरीदने थे। तो उसकी मॉम कहती है, तुम किसी और ब्रांड के खरीद लेना। कियान बोली, लेकिन यही ब्रांड सबसे अच्छा है और अगर कल के इन्वेस्टमेंट फेयर में मैंने जिया से खराब कपड़े पहने तो मुझे बहुत एम्बेरस होना पड़ेगा। इस पर हुलियांग कहती है, अगर उसने कल इन्वेस्टमेंट फेयर में आने की हिम्मत की तो मैं उसे जरूर सबक सिखाऊंगी, अब वो मुझसे बच नहीं सकती। अगले सीन में मिस्टर शाओ जिया से कहते हैं, फाइनली वो लोग यहाँ से चले गए, अब तुम इस ड्रेस को ट्राई करो। इसके बाद जिया उस ड्रेस को ट्राई करके आती है, जिसे देखकर मिस्टर शाओ उससे कहते हैं, जिया तुम सच में सच में बहुत ब्यूटीफुल लग रही हो। फिर वो उस एम्प्लॉय से इस ड्रेस को पैक करने के लिए कहता है। इसके बाद जिया अपनी ड्रेस चेंज करके वहाँ आती है और मिस्टर शाओ से थैंक्स कहती है। तो मिस्टर शाओ उससे बोले, तुम्हें मेरे लिए इतना पोलाइट होने की कोई जरूरत नहीं, कल तुम मेरी कंपनी में आना, फिर मैं इस क्लोज कंपनी को तुम्हारे नाम ट्रांसफर कर दूंगा। ये सुनकर जिया कहने लगी, आपने मुझे ये ड्रेस गिफ्ट किया ये तो ठीक था, लेकिन कंपनी की क्या जरूरत है? इस पर मिस्टर शाओ कहने लगे, मैंने पहले तुम्हारे लिए दस बिलियन का कॉन्ट्रैक्ट टर्मिनेट किया है, अगर मैं तुम्हें पाँच सौ मिलियन की कंपनी दे दूँ तो ये कुछ भी नहीं। फिर जिया कहती है, लेकिन हम दोनों एक दूसरे के साथ इतने इन्वॉल्व होंगे तो लोग गलत समझ सकते हैं। खैर आप शाओ ग्रुप के प्रेसिडेंट हैं तो मैं आपको मना नहीं कर सकती, कल मैं साइन करने के लिए आ जाऊंगी। ये कहकर वो वहाँ से चली जाती है। इसके बाद मिस्टर शाओ अपने मन में कहते हैं, उसने एक फोन कॉल किया और लू ग्रुप ने ब्रांड मुझे बेच दिया, ऐसा कैसे पॉसिबल है? मुझे नहीं लगता कि जिया एक सिंपल लड़की है। अगले सीन में वो दोनों साथ में इन्वेस्टमेंट फेयर में चले जाते हैं और उन्हें देखकर हुलियांग कहने लगी, तो तुम लोगों ने सच में आने की हिम्मत की? मिस्टर शाओ बोले, मिस हु क्या आप बताना चाहेंगे कि हम यहाँ आने की हिम्मत क्यों नहीं कर सकते? तो हुलियांग कहती है, भले ही शाओ फैमिली इस सिटी की सबसे टॉप फैमिली है, लेकिन आज यहाँ बीजिंग की टॉप टेन फैमिलीज आने वाली है, तुम उन्हें टच भी नहीं कर सकते। मिस्टर शाओ बोले, हाँ मैं इसके लिए क्वालिफाइड नहीं हूँ, लेकिन क्या तुम क्वालिफाइड हो? तो हुलियांग कहती है, मैं उन टॉप फैमिलीज पर फोकस नहीं कर रही, मैं तो सिर्फ लू फैमिली के साथ कॉपरेशन करने आई हूँ, जिससे हम शाओ फैमिली को रिप्लेस करके इस सिटी की सबसे टॉप फैमिली बन जाएंगे। ये सुनकर मिस्टर शाओ को बहुत गुस्सा आता है, लेकिन जिया उसे रोक देती है और उससे कहती है, तुम्हें इन जैसे घटिया लोगों को हिट करने की कोई जरूरत नहीं, वरना तुम्हें ही हर्ट होगा। ये सुनकर यिनसे उससे बोला, लगता है तुम्हें खुद की बॉडी सेल करने की आदत हो गई है। तभी जिया उसे एक स्लैप मार देती है और उससे कहने लगी, तुमने खुद हुलियांग के साथ अफेयर किया, क्या तुम अपने आप को एक मैन समझते हो? यहाँ खड़े हुए लोग जानते भी नहीं कि तुम कौन हो। फिर यिनसे उससे बोला, तुम्हारे अंदर अगर अभी भी थोड़ी सेल्फ रिस्पेक्ट बची हो तो यहाँ से चली जाओ, यहाँ रहकर तुम सिर्फ अपने आप को एम्बेरस करवाओगी। अगर आज यहाँ रुककर तुमने लू फैमिली को ऑफेंड किया तो तुम्हारा ये लवर मिस्टर शाओ भी तुम्हें बचा नहीं पाएगा। ये सुनकर मिस्टर शाओ कहते हैं, मुझे तो लगता है कि तुम्हारी फैमिली खुद ही अपने आप को एम्बेरस करवाने आई है। तो यिनसे कहने लगा, भले ही मैं तुमसे अपना कंपैरिजन नहीं कर सकता, लेकिन आज यहाँ हम किसी और जगह पर हैं, तो मुझे तुम्हारी रिस्पेक्ट करने की कोई जरूरत नहीं। हम अब अंदर जा रहे हैं, थोड़ी देर में हम लू ग्रुप के पार्टनर बन जाएंगे और तुम लोग सिर्फ यहाँ खड़े रहकर देखते रहना। ये कहकर वो वहाँ से जाने लगता है। तभी जिया उसे रोक कर कहती है, किसने कहा कि हमसे बाहर खड़े होकर ये सब देखते रहेंगे? अगर मैं चाहूँ तो अभी अंदर जा सकती हूँ, लेकिन तुम लोग नहीं जा सकते। ये सुनकर यिनसे उसका मजाक बनाते हुए बोला, क्या कहा तुमने, हम अंदर नहीं जा सकते? ये इस साल का सबसे बड़ा जोक है। फिर वो उसे अपना इन्विटेशन लेटर दिखाते हुए बोला, देखो हमें यहाँ आने के लिए इन्विटेशन लेटर मिला है, तो हम जब चाहे अंदर जा सकते हैं, लेकिन तुम इस लाइफ में तो यहाँ आने के लायक नहीं हो। हुलियांग ने मुझे इनविटेशन लेटर दिलाने में हेल्प की है, लेकिन तुमने कभी मेरी हेल्प नहीं की। तुम्हें सिर्फ कपड़े धोने और कुकिंग के अलावा कुछ नहीं आता। अब तो तुम पैसे कमाने के लिए मेंस को सेड्यूस करने लगी हो। तुम्हारे साथ रहने से मैं और मेरी फैमिली सिर्फ एम्बेरस होती, तुम तो मेरे सामने खड़े रहने के भी लायक नहीं हो। ये सुनकर जिया कहती है, मैं सच में ब्लाइंड थी जो तीन साल तुम पर वेस्ट किए और तुम मेरे सामने खड़े रहने के लायक नहीं हो। ये कहकर वो एक कॉल करती है और उससे कहती है, ये फैमिली और हु फैमिली का इनविटेशन कैंसिल कर दो। लेकिन वो लोग उसे अवॉइड करके अंदर जाने लगते हैं और एक गार्ड को अपना इनविटेशन लेटर दिखाते हैं, लेकिन वो गार्ड कहता है, सॉरी आप लोग अंदर नहीं जा सकते क्योंकि आपका इनविटेशन कैंसिल हो गया है। इसके बाद हुलियांग उन्हें अपना इनविटेशन लेटर दिखाती है तो गार्ड उससे कहता है, आपका भी इनविटेशन इनवैलिड हो गया है। ये सुनकर हुलियांग कहने लगी, ऐसा कैसे हो सकता है, मैं हु फैमिली की डॉटर हूँ, साथ में लू फैमिली की जनरल मैनेजर भी हूँ। तो गार्ड कहता है, मुझे भी ये न्यूज़ अभी अभी मिली है, एक मिनट में फिर से चेक करता हूँ। फिर वो उस न्यूज़ को पढ़कर सुनाता है जिसमें लिखा था कि ये और हु फैमिली का इनविटेशन इनवैलिड है। ये सुनकर यिनसे बोला, ऐसा कैसे हो सकता है, क्या ये सब जिया के उस फोन कॉल की वजह से हुआ? अभी गार्ड बोला, ये न्यूज़ हमारे बॉस ने खुद भेजी है, अगर आपको यकीन नहीं है तो आप डायरेक्ट उन्हीं से पूछ सकते हैं। ये सुनकर कियान उनके बॉस के बारे में बुरा भला बोलने लगती है तो वो गार्ड उसे स्लैप मार देता है। फिर यिनसे उस गार्ड से बोला, I am sorry, ये मेरी बहन है, इसे माफ कर दो और ये बताओ कि हमारे इनविटेशन को अचानक से इनवैलिड क्यों कर दिया। तो गार्ड बोला, मेरे पास तो सिर्फ ऑर्डर्स आए हैं, मैंने रीजन नहीं पूछा। तभी जिया वहाँ आकर कहती है, अब तो तुम्हें मेरी बात पर यकीन हो गया ना कि तुम लोग अंदर नहीं जा सकते। तभी कियान बोली, जिया तुम क्या प्रिटेंड करना चाहती हो, हम अंदर नहीं जा रहे लेकिन क्या तुम अंदर जा सकती हो, तुम्हारे पास तो इनविटेशन भी नहीं है। इस पर मिस्टर शाओ बोले, हमें किसी इनविटेशन की जरूरत नहीं क्योंकि ये आज मेरी फीमेल कंपेनियन है।
मैं उसे अंदर ले जा सकता हूँ। तभी गार्ड उन्हें रोककर बोला, क्या मिस जिया आपकी वाइफ या फियांसी हैं? तो मिस्टर शाओ कहते हैं नहीं, लेकिन मैं इसे लाइक करता हूँ। अफसोस की बात यह है कि इसने मुझे रिजेक्ट कर दिया। फिर गार्ड बोला, तब तो मिस जिया अंदर नहीं आ सकती, क्योंकि रूल के अकॉर्डिंग यहाँ सिर्फ टॉप फैमिलीज और उनके फैमिली मेंबर्स ही आ सकते हैं, लेकिन मिस जिया आपकी कोई लीगल फैमिली मेंबर नहीं है, इसलिए वो अंदर नहीं आ सकती। ये सुनकर हुलियांग उसका मजाक बनाते हुए बोली, तुम तो अभी बहुत प्राउड थी ना, देखो तुम्हारे मुंह पर क्या स्लैप मारा है। इस पर जिया कहती है, भले ही मैं मिस्टर शाओ की फीमेल कंपेनियन बनकर अंदर नहीं जा सकती, लेकिन मेरे पास खुद का इनविटेशन लेटर है। ये सुनकर मिस झेंग कहने लगी, तुम्हारी जैसी बिच के पास इनविटेशन लेटर कहाँ से आया? गार्ड प्लीज इसका इनविटेशन लेटर अच्छे से चेक करो क्योंकि ये फेक हो सकता है। फिर गार्ड उसका इनविटेशन लेटर देखता है और उससे कहता है, आप अंदर जा सकती हैं क्योंकि आपका इनविटेशन लेटर ना सिर्फ रियल है बल्कि ये एक स्पेशल इनविटेशन लेटर है। तभी हुलियांग कहने लगी, मेरा इनविटेशन लेटर इनवैलिड है, तो फिर जिया का कैसे रियल हो सकता है, क्योंकि स्पेशल इनविटेशन के लिए बीस बिलियन की प्रॉपर्टी होना जरूरी है। जिया बताओ ये तुम्हारे पास कहाँ से आया? तभी कियान कहती है, इसने जरूर ये इनविटेशन लेटर पाने के लिए अपनी बॉडी सेल की होगी। तभी मिस्टर शाओ उसे स्लैप मार देते हैं। फिर इंजे उससे बोला, मिस्टर शाओ आपको बहुत गुस्सा आ रहा है, लेकिन मेरी सिस्टर ने जो भी कहा वो सही था। जिया को ये इनविटेशन लेटर इतनी आसानी से नहीं मिला होगा। ये सुनकर जिया उससे कहती है, तुम मेरे इनविटेशन पर शक कर रहे हो, मुझे इनविटेशन मेरी एबिलिटी की वजह से मिला है। तो इंजे कहता है, क्या तुम्हारे पास बीस बिलियन की प्रॉपर्टी है? नहीं ना, फिर तुम्हारे पास ये स्पेशल इनविटेशन लेने की क्वालिफिकेशन कहाँ से आई? तभी मिस्टर शाओ उससे कहता है, अगर तुम्हारी एक्टिंग स्किल्स ऐसी रही तो तुम्हारी फैमिली हमेशा सेकंड रेट फैमिली रहेगी। जब तुम्हें लूजिया की एग्जिस्टेंस का पता चलेगा तब तुम्हें अपने डिसीजन पर जरूर रिग्रेट होगा। ये सुनकर येंजे कहने लगा, एक ऐसी लड़की जिसे सिर्फ कपड़े धोना और कुकिंग करना आता है, मुझे उसे छोड़ने पर रिग्रेट होगा। मुझे लगता है कि अगर आप इसके साथ रहेंगे तो आपको एक दिन जरूर रिग्रेट होगा। मिस्टर शाओ कहने लगे, मैं तो चाहता हूँ कि पूरी लाइफ मेरे साथ रहे। फिर येंजे कहता है, मिस्टर शाओ आप शाओ फैमिली के प्राउड सन है, मैं सच में नहीं समझ पा रहा कि आप ऐसी वुमेन को क्यों चूज कर रहे हो। इस पर मिस्टर शाओ कहते हैं, क्योंकि एबिलिटी और स्टेटस के मामले में वो तुम्हारी फैमिली से ज्यादा बेटर है। फिर येंजे कहने लगा, मिस्टर शाओ आपकी जबान बहुत तेज है, लेकिन फिर भी मैं एक बार आपको रिमाइंड करवाना चाहता हूँ। जिया उन फैमिली मेंबर से अकेले में मिली और उन्हें अपनी बॉडी सेल की, जिसके बदले में इसे ये इनविटेशन लेटर मिला है। ये सुनकर मिस्टर शाओ उसे एक स्लैप मारते हैं और उससे कहता है, मेरे थॉट्स तुम्हारे जैसे गंदे नहीं है। येंजे कहने लगा, मैं इसके साथ तीन साल तक रहा हूँ, इसीलिए मैं इसे बहुत अच्छे से जानता हूँ। जो काम इसे आते हैं वो तो एक नैनी भी कर सकती है। इस पर मिस्टर शाओ कहते हैं, क्योंकि तुम ब्लाइंड हो, तुमने एक मिस्ट्रेस के लिए मिस जिया को छोड़ दिया, तुमने भले ही इसकी केयर नहीं की लेकिन मैं इसकी हमेशा केयर करूंगा। ये कहकर वो अंदर जाने लगता है, लेकिन तभी वहाँ लिंजी आकर कहती है, मैं भी तो देखूँ कौन मेरे फियांसे को छीनना चाहती है। फिर वो जिया के पास जाकर बोली, तुम वही लड़की हो ना जिसे ये फैमिली ने धक्के मारकर घर से बाहर निकाल दिया था? जिया बोली, आप कौन? तो लिंजी कहती है, मैं वो फैमिली की डॉटर हूँ जो यहाँ की टॉप फाइव फैमिलीज में से एक है। जिया कहती है, आपसे मिलकर अच्छा लगा। तो लिंजी गुस्से में कहती है, मिस्टर शाओ से मेरी एंगेजमेंट हो चुकी है, वो मेरा फियांसे है और मैंने अभी अभी सुना कि वो तुम्हें लाइक करता है, तुम मेरे फियांसे को चुराना चाहती हो। इस पर जिया कहने लगी, सबसे पहली बात तो मैं और मिस्टर शाओ कपल नहीं है, और दूसरी बात मिस्टर शाओ डिसाइड कर सकते हैं कि उन्हें तुमसे शादी करनी है या नहीं। लिंजी गुस्से में बोली, तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई मेरे सामने बोलने की? तभी मिस्टर शाओ उससे कहते हैं, लिंजी मैं जानता हूँ कि तुम मेरे लिए क्या फील करती हो, लेकिन मैं सिर्फ लूजिया से प्यार करता हूँ।
इसलिए प्लीज तुम मुझे फोर्स मत करो। ये सुनकर वहाँ खड़े हुए कुछ लोग कहने लगे, वू फैमिली और शाओ फैमिली के स्टेटस में बहुत फर्क है, शाओ फैमिली उनके सामने कुछ भी नहीं। फिर मिस्टर शाओ की हिम्मत कैसी हुई लिंजी को रिजेक्ट करने की? क्या इनका दिमाग खराब हो गया है जो ये वू फैमिली की डॉटर को छोड़कर एक ऐसी लड़की के साथ रिलेशनशिप में आना चाहते हैं जिसका ऑलरेडी डिवोर्स हो चुका है। इसके बाद लिंजी जिया को मारने की धमकी देती है तो मिस्टर शाओ उससे कहते हैं, इसे टच करने की सोचना भी मत। तो लिंजी कहती है, मिस्टर शाओ तुम्हें पता है ना कि मैं कुछ भी कर सकती हूँ, इसलिए अच्छा होगा कि तुम इसके साथ रिलेशनशिप खत्म कर दो और मेरे साथ अपनी एंगेजमेंट कंटिन्यू रखो, तब मैं ऐसे प्रिटेंड करूंगी जैसे कुछ भी ना हुआ हो। लेकिन अगर तुमने इससे शादी करने की सोची तो मैं तुम्हारी फैमिली को डिस्ट्रॉय कर दूंगी। इस पर मिस्टर शाओ कहते हैं, मैं तुम्हें बता देना चाहता हूँ कि मैं हमेशा मिस जिया के साथ रहना चाहता हूँ, भले ही तुम शाओ फैमिली को बैंकक्रप्ट करवा दो, मुझे उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। तभी गार्ड कहने लगा, थोड़ी देर में इन्वेस्टमेंट फेयर शुरू होने वाला है, इसीलिए आप लोग यहाँ खड़े मत रहिए। ये सुनकर वो लोग अंदर चले जाते हैं। फिर मिस झेंग गुस्से में कहने लगी, ये लड़की सच में हमारी फैमिली को डिस्ट्रॉय करना चाहती है। तभी हुलियांग उनसे बोली, आंटी आप गुस्सा मत करो, इससे आपकी बॉडी को डैमेज होगा, मुझे यकीन है कि मिस लिंजी उसे अच्छे से सबक सिखाएगी। फिर यिंजे कहता है, लेकिन प्रॉब्लम यह है कि हम इन्वेस्टमेंट फेयर में नहीं जा सकते, अब हम लू ग्रुप के साथ पार्टनरशिप कैसे करेंगे। तभी हुलियांग कहती है, मुझे अपनी बेस्ट फ्रेंड के पास कॉल करना होगा, वो शायद अंदर जाने में हमारी हेल्प कर सकती है। ये कहकर वो वहाँ से चली गई। अगले सीन में जिया मिस्टर शाओ से कहती है, क्या आप इस बात के लिए एक्साइटेड हैं कि आज आपको मिस लू का फेवर मिल जाएगा? तो मिस्टर शाओ कहते हैं, नहीं, ये इतना आसान नहीं है। इस पर जिया कहती है, अगर मैं ये कहूँ कि आप सच में लू ग्रुप के साथ पार्टनरशिप करते हैं तो क्या आप इस पर यकीन करेंगे? इस पर मिस्टर शाओ बोले, मैं अपनी पूरी कोशिश करूंगा, लेकिन आज यहाँ बीजिंग की टॉप फैमिलीज आई हुई हैं, तो इतना आसान नहीं है कि वो मेरे साथ कॉपरेशन करेंगे। इस पर जिया कहती है, लेकिन मुझे आप पर पूरा यकीन है। इसके बाद वो अंदर चले जाते हैं। जब वो वहाँ जाते हैं तो दो लोग मिस्टर शाओ से कहने लगे, आपसे मिले हुए काफी टाइम हो गया, वैसे ये ब्यूटीफुल लड़की कौन है? मिस्टर शाओ कुछ बता पाते उससे पहले वहाँ लिंजी आकर कहती है, ये एक पुअर फैमिली की लड़की है जिसके हस्बैंड ने इसे धक्के मारकर घर से निकाल दिया। मिस्टर शाओ क्या आप सचमुच ब्लाइंड है जो आपको ऐसी लड़की से प्यार हो गया? इस पर मिस्टर शाओ कहते हैं, क्या तुम ऐसे ओकेजन पर मेरे साथ बहस करना चाहती हो? फिर वो जिया से एक सीट पर बैठने के लिए कहता है, लेकिन लिंजी उसे रोककर बोली, तुम इस पोजीशन के लायक नहीं हो। फिर वो दोनों आदमी कहने लगे, हाँ अच्छा होगा कि आप इसे किसी और सीट पर ले जाएं, क्योंकि ये हमारे साथ बैठने के लायक नहीं है। ये सुनकर जिया उनसे कहती है, तुम दोनों लोग क्या वुमेन्स को कमजोर समझते हो जो मुझे इस तरह से बुली कर रहे हो? इस पर वो आदमी कहता है, हाँ हम तुम्हें बुली कर रहे हैं, तुम्हारा हमारे सामने खड़े होने का भी लेवल नहीं है और ना ही हमसे बात करने की क्वालिफिकेशंस है। इस पर जिया कहती है, रियलिटी तो यह है कि तुम्हारे पास मुझसे बात करने की क्वालिफिकेशंस नहीं है। तभी वो आदमी चिल्लाते हुए बोला, आज इस इन्वेस्टमेंट फेयर में सिर्फ वही लोग आए हैं जो बहुत बड़े बिजनेसमैन हैं, लेकिन तुम सिर्फ एक सेकंड रेट फैमिली से निकाली गई लड़की हो, फिर भी तुम हमारे सामने बकवास कर रही हो। यहाँ फर्स्ट लाइन में सिर्फ वही लोग बैठ सकते हैं जिनके पास स्पेशल इन्विटेशन हो। तो जिया कहती है, आप लोग एक बार आंखें खोल कर देखो, मेरे पास भी स्पेशल इन्विटेशन है। ये देखकर वो आदमी उसका मजाक बनाते हुए कहते हैं, पता नहीं तुमने इन्विटेशन लेटर लेने के लिए कौन कौन सी डर्टी ट्रिक्स यूज की होंगी। मिस्टर शाओ आप एक अच्छे परिवार से हैं, फिर पता नहीं आप इस घटिया लड़की से क्यों प्यार करते हैं, इससे आपका स्टेटस खराब हो सकता है। इसके बाद लिंजी वहाँ सब लोगों से कहने लगी, ये एक ऐसी लड़की है जिसका कुछ ही दिन पहले डिवोर्स हुआ है और तुरंत इसने मेरे फियांसे को सेड्यूस कर लिया। जिया, तुम एक ऐसी पर्सन हो जो अपनी बॉडी को सेल करती हो, इसलिए अच्छा होगा कि तुम यहाँ से चली जाओ। ये सुनकर वहाँ खड़े हुए सभी लोग उससे बाहर निकलने के लिए कहते हैं। तभी जिया उनसे बोली, तुम सब लोग मुझे यहाँ से बाहर निकालना चाहते हो, लेकिन अगर मैं यहाँ से चली गई तो ये इन्वेस्टमेंट फेयर कंप्लीट ही नहीं होगा। ये सुनकर लिंसी मिस्टर शाह से कहने लगी, देखो तुम्हारी गर्लफ्रेंड को क्या हो गया है, मैं जानती हूँ कि इसने तुम्हें ब्लाइंड कर रखा है और ये गलती दुनिया का हर आदमी करता है, लेकिन फिर भी मैं तुम्हें माफ कर दूंगी। मैं तुमसे लास्ट बार पूछ रही हूँ, क्या तुम मेरे साथ एंगेजमेंट कंटिन्यू करना चाहते हो या नहीं? लेकिन मिस्टर शाह इसके लिए मना कर देते हैं। ये सुनकर वो आदमी कहने लगे, तुम्हारी मिस लिंजी के साथ एंगेजमेंट हो चुकी है जो एक बहुत पावरफुल फैमिली है, फिर तुम इस घटिया लड़की की वजह से उसके साथ एंगेजमेंट तोड़ रहे हो। फिर मिस्टर शाह उनसे गुस्से में कहने लगा, अगर तुमने दोबारा मिस जिया की इंसल्ट की तो मैं तुम्हें जान से मार डालूंगा। फिर वो आदमी बोला, लगता है तुम मरना चाहते हो, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझे धमकी देने की। इस पर मिस्टर शाह बोले, जब मैं वो फैमिली से नहीं डरता तो तुम अपने आप को क्या समझते हो, मैं भी देखता हूँ किसमें लूजिया की इंसल्ट करने की हिम्मत है। तभी लिंसी बोली, क्या तुम सच में इस लड़की के लिए वो फैमिली से दुश्मनी करना चाहते हो? तो मिस्टर शाह कहते हैं, इसके लिए मैं वो फैमिली से ही क्या पूरी दुनिया से दुश्मनी कर सकता हूँ। फिर लिंसी कहने लगी, मैंने कभी एक्सपेक्ट नहीं किया था कि तुम इतना बदल जाओगे, तुमने खुद मुझे ये सब करने के लिए मजबूर कर दिया है। ये कहकर वो किसी के पास कॉल करती है और उससे बोली, पाँच मिनट के अंदर शाह ग्रुप को बैंकरप्ट करवा दूँ। इसके बाद वो मिस्टर शाह से कहती है, अगर तुम मुझसे अपने एंगेजमेंट कंटिन्यू रखने का प्रॉमिस करो तो मैं अभी भी अपना ऑर्डर वापस ले सकती हूँ, वरना पाँच मिनट के अंदर तुम्हारा शाह ग्रुप डिस्ट्रॉय हो जाएगा। फिर एक आदमी कहने लगा, मिस लिंजी ने तुम्हें एक और चांस दिया है, इसलिए अच्छा होगा कि तुम अपनी गलती एक्सेप्ट कर लो, वरना तुम अपने ही हाथों से शाह फैमिली को बर्बाद कर दोगे। इसके बाद जिया मिस्टर शाह से कहती है, मिस्टर शाह आपने हर जगह मुझे प्रोटेक्ट किया है, तो इस बार आपको प्रोटेक्ट करने की बारी मेरी है। ये कहकर वो किसी के पास कॉल करती है और उससे बोली, शाह फैमिली को प्रोटेक्ट करूँ, उनके शेयर्स एक भी परसेंट नीचे नहीं गिरने चाहिए। फिर लिंसी उसका मजाक बनाते हुए बोली, मिस्टर शाह देखो आप कैसी लड़की को लाइक करते हो, इसे क्या लगता है कि यहाँ खड़े हुए सभी लोग बेवकूफ़ हैं। तभी जिया बोली, चलो फिर शर्त लगाते हैं, अगर पाँच मिनट के अंदर शाह फैमिली के शेयर्स में गिरावट आती है तो मैं तुमसे माफ़ी मांगूंगी, लेकिन अगर शाह फैमिली के शेयर्स पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ा तो तुम्हें मुझसे माफ़ी मांगनी होगी। फिर लिंजी इस शर्त को एक्सेप्ट कर लेती है। थोड़ी देर बाद जिया कहती है, पाँच मिनट कंप्लीट हो चुके हैं, अब तुम खुद ही देख लो कि शाह फैमिली के शेयर्स नीचे गिरे या नहीं। फिर वो लोग देखकर बोले, शाह फैमिली के शेयर्स गिरने की बजाय और भी ऊपर जा रहे हैं। ये सुनकर लिंसी कहती है, ऐसा कैसे हो सकता है। इसके बाद वो फिर से कॉल करती है और उससे बोली, तुमने शाह फैमिली को बैंकरप्ट क्यों नहीं करवाया? तो वो आदमी कहता है, मिस लिंसी पता नहीं क्या हो रहा है, अभी कुछ ही मिनट पहले शाह ग्रुप को हंड्रेड बिलियंस के फंड मिले, जिसकी वजह से अब वो और भी स्ट्रांग हो गए हैं। ये सुनकर वो जिया से बोली, ये तुमने कैसे किया? तो जिया कहती है, ये मैंने कैसे किया उससे तुम्हें क्या मतलब, तुम्हें तो अब अपनी शर्त पूरी करनी चाहिए, चलो अब मुझसे माफी मांगो। तभी वहाँ खड़े हुए कुछ लोग कहने लगे, जिया का सरनेम भी तो लू है, कहीं ये लू ग्रुप की डॉटर तो नहीं। ये सुनकर लिंसी कहने लगी, ये इम्पॉसिबल है, तुम्हारे पास हंड्रेड बिलियंस कहाँ से आए, ये जरूर एक कोइंसिडेंस होगा।
तभी जिया उससे कहती है, अब तुम हार चुकी हो तो इसे एडमिट भी कर लो। लिंजी कहने लगी, तुम चाहती हो कि मैं इतनी रिच होकर तुम जैसी हाउसवाइफ से माफी मांगू? जिया कहने लगी, अब हारने के बाद तुम चीट कर रही हो। अगर तुम्हारी जगह आज मैं हार जाती तो तुम मुझे बहुत नीचा दिखाती, यहाँ तक कि मुझे घुटनों पर बैठने के लिए भी मजबूर कर देती। खैर तुम माफी नहीं मांगना चाहती तो कोई बात नहीं, मैं तुम्हें फोर्स नहीं करूंगी। तभी वहाँ खड़े हुए लोग कहने लगे, अब मिस लिंजी शर्त हारी है तो उन्हें माफी मांगनी चाहिए, वो इस तरह से चीटिंग नहीं कर सकती। तभी लिंजी उन पर चिल्लाकर चुप करा देती है। फिर मिस्टर शाह उन लोगों से बोले, अब तो मैं और जिया यहाँ बैठने के लिए क्वालिफाइड है ना, इस पर कोई भी उन्हें कुछ नहीं बोल पाता। तभी जिया कहती है, नहीं ये सीट मेरे लिए नहीं है, क्योंकि इन लोगों की मेरे साइड में बैठने की औकात नहीं है, मेरी सीट वहाँ सबके सामने है। ये सुनकर सब लोग उसका मजाक बनाते हुए बोले, लगता है ये लड़की पागल हो गई है, ये कह रही है कि सबसे टॉप सीट इसकी है। तो जिया कहती है, हाँ ये सीट सिर्फ मेरी है, अफसोस की बात यह है कि यहाँ सिर्फ एक सीट है। मिस्टर शाह क्या आप भी मेरे साथ आने के लिए रेडी हैं? मिस्टर शाह इसके लिए हाँ कहकर उसके पास जाने लगते हैं, लेकिन लिंजी उसे पकड़कर बोली, क्या तुम पागल हो गए हो? वो खुद तो मरना चाहती है, क्या तुम भी उसके साथ मरने वाले हो? मैं जानता हूँ कि अभी तुम मुझसे गुस्सा हो, भले ही अब मैं तुमसे हेट करती हूँ, लेकिन मैं तुम्हें मरते हुए नहीं देख सकती। अगर तुम वहाँ गए तो तुम्हें जरूर रिग्रेट होगा। फिर वो उससे अपना हाथ छुड़ाकर जिया के पास चला जाता है और उन लोगों से कहता है, मैं हमेशा लूजिया के साथ रहूंगा, चाहे मुझे जीना पड़े या मरना, लेकिन मुझे इस बात का कभी रिग्रेट नहीं होगा। ये सुनकर वो लोग कहने लगे, लगता है तुम दोनों कुछ ज्यादा ही ब्रेव हो, वो पहली सीट सबसे टॉप फैमिली के लिए ऑर्गेनाइज की गई है, तुम दोनों अपने आप को समझते क्या हो, यहाँ से चले क्यों नहीं जाते? तभी जिया कहती है, आप कैसे कह सकते हैं कि मैं टॉप फैमिली की मेंबर नहीं हूँ? तभी वहाँ पर एक आदमी आता है, उसे देखकर वो लोग कहने लगे, ये तो कमर्शियल डिपार्टमेंट के डायरेक्टर हैं, आज के इन्वेस्टमेंट फेयर का डिसीजन यही ले सकते हैं। इसके बाद वो सभी लोग मिस्टर चैंग का वेलकम करते हैं। तभी मिस्टर चैंग बोले, यहाँ ये सब क्या हो रहा है? तो लिंजी कहने लगी, इस इन्वेस्टमेंट फेयर में एक ऐसी लड़की आई है जिसे एक सेकंड रेट फैमिली ने घर से बाहर निकाल दिया था और अब ये यहाँ पर ट्रबल कर रही है। तभी मिस्टर चैंग जिया से कहते हैं, क्या तुम इस सीट के लिए क्वालिफाइड हो? तो जिया बोली, क्या तुम मुझे नहीं जानते? मिस्टर चैंग कहते हैं, मैं तुम्हें क्यों जानूंगा, ये सीट स्पेशली लू फैमिली की डॉटर मिस लू के लिए है, इसलिए अच्छा होगा कि तुम जल्दी से वहाँ से हट जाओ। फिर जिया कहती है, मिस्टर चैंग आपने मुझे देखा नहीं, इसीलिए मैं आपको ब्लेम नहीं करूंगी, मैं ही लू फैमिली की डॉटर हूँ। ये सुनकर सब लोग कहने लगे, क्या ये सच में लू फैमिली की डॉटर है? तभी लिंजी कहती है, ऐसा कैसे हो सकता है, तुम सिर्फ एक हाउस वाइफ हो जो कपड़े धोती है और खाना बनाती है, तुम लू फैमिली की डॉटर कभी नहीं हो सकती। तभी मिस्टर चैंग उससे बोले, तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई लू फैमिली की डॉटर होने का दिखावा करने की? जिया बोली, तुमने कहा कि तुम लू फैमिली के कमर्शियल डिपार्टमेंट के डायरेक्टर हो, लेकिन मैंने पहले कभी तुम्हें देखा क्यों नहीं? मिस्टर चैंग कहते हैं, मैं लू ग्रुप में कई साल से हूँ, मुझे आज तक ये पता क्यों नहीं चला कि लू फैमिली की डॉटर तुम हो। इसके बाद लिंजी मिस्टर शाओ से कहती है, तुम कब तक अपनी जिद पर अड़े रहोगे, जल्दी से मिस्टर चैंग से घुटनों पर बैठकर माफी मांग लो। फिर मिस्टर चैंग कहने लगे, मैं शाओ फैमिली को माफ कर सकता था, लेकिन आज ये लड़की लू फैमिली की डॉटर होने का प्रिटेंड कर रही है और मिस्टर शाओ इसका साथ दे रहे हैं, इसीलिए मैं इन दोनों को माफ नहीं करूंगा। तभी जिया कहती है, मैं लू फैमिली में पैदा हुई थी, तुमने कहा कि तुम मुझे नहीं जानते, मुझे तो शक है कि तुम असली कमर्शियल डायरेक्टर हो या नहीं।
फिर मिस्टर चैंग उससे कहता है, ये लड़की जो लू फैमिली की डॉटर होने का प्रिटेंड कर रही है, इसे यहाँ से बाहर निकाल दो और इसे असली मिस लू के पास छोड़ दो। और मिस्टर शाओ, मैं आपको एक चांस देना चाहता हूँ, लेकिन लगता है तुम इस अपॉर्चुनिटी को लेना ही नहीं चाहते, इसलिए अब मुझे ब्लेम मत करना। ये कहकर वो उन दोनों को वहाँ से बाहर निकलवाने लगता है, लेकिन तभी वहाँ पर अंकल झो आ जाते हैं, जो मिस्टर चैंग से बोले, तुम अपने मास्टर से स्टोन में बात करोगे? मिस्टर चैंग बोले, डायरेक्टर आप यहाँ क्या कर रहे हैं? तभी अंकल झो सिक्योरिटी से कहकर उस आदमी को पकड़वा देते हैं। इसके बाद लिंजी उससे बोली, आपको तो इस वक्त इस लड़की से डील करनी चाहिए, ये यहाँ मिस लू होने का प्रिटेंड कर रही है। तभी अंकल झो उसे एक स्लैप मार देते हैं और फिर वो मिस्टर चैंग से कहने लगे, तुमने आज यहाँ आकर जो वायलेंस की है, क्या उसके लिए तुम्हें किसी ने पैसे दिए हैं? इस पर मिस्टर चैंग मना कर देता है। फिर अंकल झो बोले, कोई बात नहीं, अगर तुम अभी नहीं बताना चाहते, लू फैमिली के पास और भी बहुत रास्ते हैं तुम्हारा मुंह खुलवाने के लिए। फिर सिक्योरिटी गार्ड्स उसे पकड़कर वहाँ से ले जाते हैं। इसके बाद अंकल झो जिया के सामने घुटनों पर बैठते हैं। ये देखकर वहाँ खड़े हुए लोग कहने लगे, क्या ये सच में मिस लू है? तभी लिंसी अंकल झो से बोली, आपका मतलब क्या है? तो अंकल झो कहते हैं, ये तो मुझे तुमसे पूछना चाहिए, तुमने आज यहाँ मिस लू की इंसल्ट की है। लिंसी बोली, वो मिस लू कैसे हो सकती है? तो अंकल झो कहते हैं, मिस लू की आइडेंटिटी पर शक करने का तुम्हारा कोई अधिकार नहीं है। फिर एक आदमी कहने लगा, अंकल झो आपको कोई मिसअंडरस्टैंडिंग हुई है, इस लड़की को तो येंजे ने धक्के मारकर घर से बाहर निकाल दिया था, ये सिर्फ एक हाउसवाइफ है। अंकल झो बोले, वो इसलिए क्योंकि येंजे ब्लाइंड था और तुम सब भी आज जिसने भी मिस लू की इंसल्ट की है वो सब लू फैमिली के दुश्मन है और मैं तुम सभी लोगों को लू फैमिली से ब्लैकलिस्ट कर रहा हूँ। ये सुनकर सभी लोग मिस लू के सामने घुटनों पर बैठ जाते हैं और उससे माफी मांगने लगते हैं। तभी लिंजी उनसे कहती है, आप लोगों को उससे माफी मांगने की कोई जरूरत नहीं है। तो अंकल झो उससे कहने लगे, लगता है तुम लू फैमिली के साथ दुश्मनी करना चाहती हो। इस पर लिंजी बोली, मुझे यकीन नहीं है कि वो लू फैमिली की डॉटर है। अंकल झो बोले, तुम्हें उनकी आइडेंटिटी पर शक है, पर अनफॉर्चुनेटली यही सच है। फिर लिंसी कहने लगी, मैंने सुना है कि दो दिन बाद लू फैमिली मिस लू को अपनी सक्सेसर बनाने वाली है। अगर ये लड़की सच में लू फैमिली की डॉटर है तो साबित करके दिखाए। ये सुनकर वो सभी लोग कहने लगे, हाँ अगर तुम लू फैमिली की डॉटर हो तो एविडेंस लेकर आओ। फिर लिंसी उस पर हंसते हुए बोली, मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था तुमने ना सिर्फ मिस्टर शाओ को सेड्यूस किया बल्कि लू फैमिली के मैनेजर के साथ भी नाइट स्पेंड की। तभी अंकल झो उसे एक स्लैप मार देते हैं। फिर लिंसी कहने लगी, तुम्हें ये जो स्पेशल इनविटेशन मिला है वो भी मिस्टर झो के साथ सोने के बाद ही मिला होगा। ये सुनकर मिस्टर झो फिर से उसे एक स्लैप मारते हैं और उससे कहते हैं, पता नहीं वो फैमिली की डॉटर तुम्हारी जैसी इडियट कैसे हो सकती है। तभी वहाँ पर चार टॉप फैमिलीज के हेड आ जाते हैं। तो लिंजिया उनसे कहती है, ये लड़की यहाँ पर मिस लू होने का प्रिटेंड कर रही है, यहाँ तक कि लू ग्रुप का मैनेजर भी इसके साथ मिला हुआ है। तभी उनमें से एक आदमी कहता है, तुम्हारे डैड ने अपनी पूरी लाइफ में जो मेहनत की है, क्या तुम आज उसे बर्बाद करने आई हो? इसके बाद जिया लिंजी से कहती है, थोड़ी देर पहले तुमने धमकी दी थी कि तुम शाओ फैमिली को पाँच मिनट में बैंकरप्ट करवा दोगी, लेकिन तुम वो नहीं कर पाई। लेकिन अब तुम मेरी पावर देखो, मैं लू फैमिली की कोई पावर्स यूज नहीं करूंगी, सिर्फ शाओ फैमिली की पावर्स यूज करके मैं तुम्हारी फैमिली को पाँच मिनट में बैंकरप्ट करवा सकती हूँ। फिर वो मिस्टर शाओ से कहती है, आप तो मुझ पर यकीन करते हैं ना? मिस्टर शाओ कहते हैं हाँ। जिया बोली, ठीक है फिर वैसा ही करो जैसा मैं कहती हूँ। ये कहकर वो उसे अपना कुछ प्लान बताती है, जिसे सुनकर मिस्टर शाओ वहाँ से चले जाते हैं। और फिर लिंजी उसका मजाक बनाते हुए कहती है, तुम कह रही हो कि तुम मेरी फैमिली को बैंकरप्ट करवाओगी, लगता है तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है। शाओ फैमिली की पावर हमारे सामने चींटी के बराबर भी नहीं, मैं भी देखती हूँ वो हमें पाँच मिनट में कैसे बैंकरप्ट।
करता है। थोड़ी देर में लिंजी के पास किसी का कॉल आता है जो उसे बताता है कि थोड़ी देर में हमारी कंपनी बैंकरप्ट होने वाली है। ये सुनकर लिंजी कहने लगी, ऐसा कैसे हो सकता है, शाओ फैमिली के पास इतनी पावर्स नहीं है, तुम श्योर तो होना कि शाओ फैमिली ने सिर्फ अपने फंड्स यूज किए हैं। तो वो आदमी कहता है हाँ। फिर जिया के पास लिंजी के डैड का कॉल आता है जो उससे कहते हैं, मिस जिया मेरी बेटी ने आज आपको ऑफेंड किया है, आप उससे जो भी पनिशमेंट देना चाहें दे सकती हैं, लेकिन प्लीज आप वो फैमिली को बैंकरप्ट होने से बचा लो। तभी लिंजी अपने डैड से बोली, डैड प्लीज मेरा यकीन करो, मुझे कुछ पता नहीं था। फिर उसके डैड जिया से कहते हैं, ऐसी लड़की को मैं अपने घर में कभी नहीं रखूंगा, आज रात को ही मैं इसे धक्के मारकर घर से बाहर निकाल दूंगा। इस पर लिंजी रोते हुए बोली, डैड प्लीज मेरे साथ ऐसा मत करो, मैं आपकी डॉटर हूँ। तभी वो मिस्टर शाओ से कहती है, मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ और तुम्हें इस लड़की के साथ नहीं देखना चाहती। तो मिस्टर शाओ उसके पास जाकर बोले, आज अगर लूजिया मेरी हेल्प ना करती तो तुमने मेरी कंपनी को बैंकरप्ट करवा दिया होता, ये कभी प्यार नहीं हो सकता। इसके बाद सिक्योरिटी गार्ड्स लिंजी को पकड़कर वहाँ से बाहर ले जाते हैं। वहीं दूसरी ओर मिस झेंग हुलियांग से कहती है, तुमने अपनी बेस्ट फ्रेंड से बात की? तो हुलियांग कहती है, पता नहीं ये कैसे हुआ, पर कोई भी मेरे कॉल का आंसर नहीं दे रहा। तभी वो देखते हैं कि सिक्योरिटी गार्ड्स लिंजी को पकड़कर वहाँ से ले जा रहे थे, जिसे देखकर हुलियांग कहती है, मिस लिंजी को इतना एम्बेरस क्यों होना पड़ा, आखिर इन्वेस्टमेंट पार्टी में ऐसा क्या हो गया? तभी इंजे को पता चलता है कि इन्वेस्टमेंट फेयर खत्म हो चुका है। फिर वो उनसे कहता है, लू ग्रुप ने शाओ ग्रुप के साथ कॉपरेशन किया है। ये सुनकर मिस झेंग कहने लगी, ये सब उस जिया की वजह से हुआ है, पता नहीं हमने तीन साल तक उसे अपने घर में क्यों रखा। फिर कियान कहने लगी, अब तो हमने लू ग्रुप के साथ कॉपरेशन भी खो दिया, तो क्या हम कभी भी फर्स्ट क्लास फैमिली नहीं बन पाएंगे? इस पर हुलियांग बोली, तुम फिक्र मत करो, कल लू फैमिली में सक्सेशन सेरेमनी होने वाली है और वहाँ पर मिस लू भी आएंगी। लू फैमिली की सेकंड डॉटर ने मुझसे प्रॉमिस किया था कि वो उस वक्त कॉपरेशन के लिए हमें रेकमेंड करेगी, वो मेरी बेस्ट फ्रेंड है तो वो अपना प्रॉमिस कभी नहीं तोड़ेगी। फिर यिनजे उसे इसके लिए थैंक्स कहता है। अगले सीन में हम देखते हैं कि लिंजी वहाँ से जा रही होती है, तभी उसकी कार से एक आदमी का एक्सीडेंट हो जाता है। फिर कुछ लोग उसे पकड़कर उसकी कार से बाहर निकालते हैं। वहाँ सामने लू फैमिली की सेकंड डॉटर शेंग खड़ी थी, जिसे देखकर लिंजी कहती है, तुम्हें भी जरूर यहाँ जिया ने भेजा होगा मुझे मारने के लिए। तो शेंग बोली, भला मैं तुम्हें कैसे मार सकती हूँ, मुझे यहाँ जिया ने नहीं भेजा। तभी एक आदमी उसे बताता है कि लू फैमिली की सेकंड डॉटर है। इसके बाद शेंग उससे कहने लगी, लूजिया तीन साल पहले लू फैमिली को छोड़कर चली गई थी और तब से लू फैमिली का बिजनेस मैं संभाल रही हूँ, लेकिन अब वो वापस आ गई है और मुझसे लू फैमिली की हेड होने की पोजीशन छीनना चाहती है। ये सुनकर लिंजी कहने लगी, दो दिन बाद तो लू फैमिली में सक्सेशन सेरेमनी होने वाली है जिसमें लूजिया को फैमिली का हेड बनाया जाएगा। इस पर शेंग बोली, किसने कहा कि सिर्फ वही लू फैमिली की हेड बन सकती है? लू फैमिली के हेड की रिंग तो मेरे पास है, क्या तुम मुझे लू फैमिली के हेड की पोजीशन छीनने में मेरी हेल्प कर सकती हो? लिंजी कहती है, हाँ मैं अपना बेस्ट ट्राई करूंगी, बताओ मुझे क्या करना होगा। तो शेंग बोली, अगर मेरी प्यारी सिस्टर मर जाए तो मैं ही लू फैमिली की इकलौती वारिस रहूंगी। लिंजी बोली, तुम फिक्र मत करो, तुम्हारे लिए मैं ये काम डेफिनेटली करूंगी। फिर शेंग वहाँ से चली गई। अगले सीन में मिस्टर शाओ जिया से कहता है, वैसे तो मैंने पहले ही अनुमान लगा लिया था कि तुम लू फैमिली की डॉटर हो सकती हो, इसीलिए मैंने अपने आप को मेंटली प्रिपेयर रखा था, लेकिन फिर भी जब मुझे पता चला तो मैं काफी शॉक्ड था। फिर जिया कहती है, इनफैक्ट आज जिस तरह से आपने मुझे प्रोटेक्ट किया मैंने वो एक्सपेक्ट नहीं किया था। अगले सीन में जिया घर पर होती है, तभी उससे मिलने के लिए शेंग आ जाती है। तो जिया उससे बोली, शेंग मैंने तुम्हें कितने टाइम से नहीं देखा, वैसे तुम सिटी में वापस कब आई? तो शेंग कहती है, कल आपकी सक्सेशन पार्टी होने वाली है, तो मैं आपको कॉन्ग्रेचुलेट करने के लिए वापस आई हूँ। इसके बाद अंकल झोउ में जिया से कहते हैं, काफी सारी फैमिलीज आपसे मिलने के लिए आई हैं, क्या आप उनसे मिलना चाहती हैं? जिया इसके लिए हाँ कहती है और फिर वहाँ से उठकर चली गई। उसके जाने के बाद शेंग जिया के फोन से अपना फोन एक्सचेंज कर लेती है। अगले सीन में वो उस फोन को लिंजी को देकर बोली, ये लूजिया का फोन है, तुम्हें इसका फायदा उठाना है। अगर तुम मिस लू की पोजीशन मुझे दिलाने में हेल्प कर दो तो मैं तुम्हें तुम्हारी फैमिली की रेपुटेशन फिर से दिला सकती हूँ। ये सुनकर लिंजी कहती है, मैं गारंटी देती हूँ कि आज रात को जिया सर्वाइव नहीं कर पाएगी। फिर शेंग वहाँ से चली गई। इसके बाद वो जिया के फोन से मिस्टर शाओ के पास कॉल करती है और उससे कहती है, मैंने जिया को किडनैप कर लिया है, अगर तुम उसे देखना चाहते हो तो मेरे बताए हुए पते पर आओ और याद रखना कि तुम्हें अकेले आना है, अगर अपने साथ किसी को लेकर आए तो तुम उसे दोबारा नहीं देख पाओगे। मिस्टर शाओ कहते हैं, ठीक है मैं प्रॉमिस करता हूँ कि अकेला आऊंगा, प्लीज तुम जिया को हर्ट मत करना। अगले सीन में वो उसकी बताई हुई जगह पर आ जाता है और चिल्लाते हुए कहने लगा, बताओ तुमने जिया को कहाँ छुपा कर रखा है, मैं तुम्हें वार्निंग दे रहा हूँ, अगर तुमने जिया को कुछ किया तो मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं। तभी लिंजी उसके सर पर अटैक कर देती है। इसके बाद मिस्टर शाओ की जब आंखें खुलती हैं तो वो देखता है कि लिंजी ने उसे रस्सी से बांध कर रखा था। मिस्टर शाओ उससे बोले, अब तुम चाहती क्या हो? लिंसी बोली, ऑफ कोर्स मैं रिवेंज लेना चाहती हूँ। फिर मिस्टर शाओ कहते हैं, जिया कहाँ पर है और तुमने मुझे बांध कर क्यों रखा है? तभी लिंसी उसे एक स्लैप मार देती है और उससे कहती है, मेरे सामने उसका नाम भी मत लो। इसके बाद वो मिस्टर शाओ का फोन निकालती है, फिर उससे बोली, मिस्टर शाओ तुम कितने बड़े बेवकूफ हो जो मेरे कहने पर यहाँ आ गए। इसके बाद वो जिया के फोन पर कॉल करती है। वहीं दूसरी ओर शेंग ने जिया का फोन वापस उसकी जगह पर रख दिया था। तभी जिया वहाँ आकर बोली, शेंग तुम क्या कर रही हो? तो शेंग कहती है, आपके फोन पर अभी एक कॉल आया था, मुझे लगा कि इंपॉर्टेंट कॉल होगा इसलिए मैं इसे उठाने वाली थी। तभी जिया अपने फोन में एक वीडियो देखती है जिसमें लिंजी उससे कह रही थी कि मिस्टर शाओ को मैंने किडनैप कर लिया है, अगर तुम उसे जिंदा देखना चाहती हो तो मेरी बताई हुई जगह पर आओ। ये देखकर जिया जल्दी से वहाँ चली जाती है। वहीं दूसरी ओर लिंजी मिस्टर शाओ को एक स्लैप मारती है और उससे कहती है, मैं ये जानने के लिए बहुत क्यूरियस हूँ कि तुमने उस लड़की के लिए अपनी पूरी कंपनी को दाव पर लगा दिया। तभी उसे जिया की आवाज आती है। फिर वो उससे बोली, वो सच में आ गई? तभी जिया वहाँ आकर कहती है, प्लीज मिस्टर शाओ को जाने दो, तुम्हें जो बात करनी है मुझसे करो। लेकिन लिंजी मिस्टर शाओ के गले पर चाकू रख देती है। मिस्टर शाओ जिया से वहाँ से जाने के लिए कहता है। अब हमें अगले सीन में दिखाया जाता है कि उसने उन दोनों को वहाँ पर बांध दिया था। तभी मिस्टर शाओ जिया से बोले, तुम कितनी स्टूपिड हो, तुम्हें यहाँ से चले जाना चाहिए था। तभी लिंसी जिया से बोली, मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि तुम मिस्टर शाओ के लिए यहाँ मरने चली आओगी। फिर वो मिस्टर शाओ से कहती है, मैंने ये भी एक्सपेक्ट नहीं किया था कि तुम जिया से इतना प्यार करते हो। फिर जिया उससे कहती है, तुम्हारे फादर ने ऑलरेडी मेरे पास आकर माफी मांग ली है और मैंने उन्हें प्रॉमिस किया है कि मैं वो फैमिली को माफ कर दूंगी, लेकिन आज तुम ये सब करके अपने फादर की मेहनत को फिर से बर्बाद कर दोगी। लिंसी चिल्लाते हुए बोली, मेरे फादर बुढ़े आदमी हैं, वो भले ही मिस लू के डॉग बनना चाहते हो लेकिन मैं नहीं बनना चाहती, उन्हें तो वो फैमिली के हेड की पोजीशन कब की ही मुझे दे देनी चाहिए थी। जिया बोली, तुम अपने फादर के बारे में ऐसे कैसे बोल सकती हो? फिर मिस्टर शाह उससे कहते हैं, लिंसी सेम मिस्टेक फिर से मत करो, अभी भी देर नहीं हुई है। तो लिंसी उससे कहने लगी, मुझ में क्या कमी है, मैं तुम्हें लाइक करती हूँ, फिर बताओ मैं तुम्हारे लायक क्यों नहीं हूँ? मिस्टर शाह बोले, तुम में और जिया में बहुत डिफरेंस है। फिर लिंसी बोली, ठीक है फिर इस डिफरेंस को मैं अभी खत्म कर देती हूँ।
फिर मिस्टर शाओ चिल्लाते हुए कहने लगे, अगर तुम्हें मारना है तो मुझे मारो। लेकिन लिंजी कहने लगी, मैं उस लड़की को तुम्हारी आंखों के सामने मारना चाहती हूँ जिससे तुम बहुत ज्यादा प्यार करते हो, मैं भी तो देखूँ आखिर तुम्हें कैसा फील होता है। तभी जिया उससे कहती है, तुम्हें क्या लगता है कि तुम लू फैमिली की डॉटर को मार दोगी और फिर तुम इतनी आसानी से बच जाओगी? लिंसी बोली, तुम कहना क्या चाहती हो? तभी लिंसी की बॉडी पर काफी सारे गन पॉइंट्स दिखाए जाते हैं और जिया उससे कहती है, मैं भी देखती हूँ तुम्हारा नाइफ ज्यादा फास्ट है या फिर उनकी गन। तभी वहाँ उसके लोग आकर लिंसी को पकड़ लेते हैं और उन दोनों की रस्सी खोल देते हैं। फिर मिस्टर शाह उसे हक करके बोले, जिया तुम ठीक तो हो ना? जिया कहती है हाँ। इसके बाद वो लिंसी को काफी सारे स्लैप्स मारती है और उससे कहती है, मैं तुम्हें एक चांस देती हूँ, मुझे बताओ इस सब के पीछे मास्टरमाइंड कौन है, फिर मैं तुम्हें छोड़ दूंगी। इस पर लिंसी कहती है, इस सब के पीछे तुम्हारी सिस्टर शेंग है, क्योंकि वो लू फैमिली में तुम्हारी पोजीशन लेना चाहती है, इसीलिए उसने मुझे तुम्हें मारने का ऑर्डर दिया। फिर सिक्योरिटी गार्ड्स उसे वहाँ से ले जाने लगते हैं। तो लिंसी बोली, तुमने तो कहा था कि तुम मुझे छोड़ दोगी। तो जिया कहती है, डोंट वरी, मैं अपना प्रॉमिस नहीं तोड़ूंगी। फिर वो लोग लिंसी को वहाँ से ले जाते हैं। इसके बाद हमें लू फैमिली की सक्सेशन पार्टी का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पर हुलियान के साथ ये फैमिली भी आई हुई थी। तभी यिनसे उससे कहता है, ये इनविटेशन लेटर लास्ट टाइम की तरह इनवैलिड तो नहीं होगा ना? तो हुलियांग कहती है, डोंट वरी, इस बार ऐसा कुछ नहीं होगा। इसके बाद वो सब अंदर चले जाते हैं। अंदर आकर यिनसे उनसे बोला, यहाँ पर तो सिर्फ बड़े बड़े बिजनेसमैन ही आए हुए हैं। फिर वो हुलियांग से कहता है, मैं बहुत लकी हूँ कि मेरे पास तुम हो, वरना मैं इतनी बड़ी पार्टी को कैसे अटेंड कर पाता। फिर हुलियांग उसे शेंग के पास लेकर जाती है और उससे बोली, तुम्हें याद है मैंने दो दिन पहले ही तुमसे बात की थी, ये मेरा फियांसे है यिनजे और ये ये ग्रुप का प्रेसिडेंट है। फिर यिनजे उससे हेलो कहता है, लेकिन शेंग उन्हें अवॉइड करके चली जाती है। इसके बाद हुलियांग उससे बोली, यिनजे तुम फिक्र मत करो, शेंग ने मुझसे प्रॉमिस किया है कि वो हमें मिस लू से इंट्रोड्यूस करवाएगी। फिर वहाँ पर अंकल झो आते हैं और स्टेज पर मिस लू को इन्वाइट करते हैं, लेकिन काफी देर तक वेट करने पर भी जिया वहाँ नहीं आती। वहीं दूसरी ओर शेंग के पास एक आदमी का मैसेज आता है कि मैंने सब चीज सेटल कर दी है, लेकिन आप अपना प्रॉमिस मत भूलना। शेंग इसके लिए हाँ कहती है और फिर जिया की जगह मिस लू बनकर स्टेज पर चली जाती है। तभी टॉप चार फैमिलीज के हेड उससे कहने लगे, शेंग तुम वहाँ क्या कर रही हो, चलो नीचे आओ, वो जगह मिस लू की है। इस पर शेंग कहती है, अंकल वेट तो करो, पहले मेरी बात सुनो, यहाँ सब लोग जानते हैं कि मैं लू फैमिली की सेकेंड डॉटर हूँ और अनफॉर्चुनेटली कुछ ही टाइम पहले मेरी सिस्टर की डेथ हो गई, तो अब से लू फैमिली की वारिस सिर्फ मैं हूँ, इसीलिए मिस लू की पोजीशन भी मेरी है। तभी जिया वहाँ आकर बोली, किसने कहा कि मैं मर गई, तुम्हें इतना कॉन्फिडेंस किसने दिया जो तुम लू फैमिली की पोजीशन मुझसे छीनना चाहती हो? उसे देखकर मिस झेंग कहने लगी, इसकी हिम्मत कैसे हुई यहाँ आने की, ये मत सोचो कि तुम्हारा सरनेम लू है तो तुम लू फैमिली की मेंबर होने का प्रिटेंड करोगी। जिया बोली, मैं लू फैमिली से ही बिलोंग करती हूँ तो मैं प्रिटेंड क्यों करूंगी? फिर यिनसे उससे कहता है, तुम्हें पता भी है आज यहाँ कौन सा ओकेजन है, फिर तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई यहाँ आकर ट्रबल करने की? तुम्हें लगता है कि मिस्टर शाह तुम्हारी हेल्प करेंगे तो तुम जो मर्जी करोगी? मैं तुम्हें बता देना चाहता हूँ कि मिस्टर शाह तुमसे झूठ बोल रहे हैं, किसी भी मैन को तुम्हारी जैसी हाउसवाइफ से कभी प्यार नहीं हो सकता। फिर जिया उससे कहती है, तुमने मेरे साथ जो भी किया है वो एक एक चीज मुझे बहुत अच्छे से याद है और मैं बहुत जल्दी तुम्हें उसका सबक सिखाऊंगी। ये सुनकर यिनजे उसे गुस्से में स्लैप मारने वाला होता है, लेकिन मिस्टर शाह वहाँ आकर उसे रोक लेता है। इसके बाद जिया स्टेज पर जाती है, जिसे देखकर हुलियांग बोली, लगता है इसे मौत से डर नहीं लगता। फिर मिस झेंग यिनजे से बोली, अच्छा हुआ बेटा तुमने इसे डिवोर्स ले लिया, वरना आज ये अपने साथ साथ हमें भी एम्बेरस करती। वहीं दूसरी ओर जिया स्टेज पर जाकर शेंग से कहती है, तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई मेरी पोजीशन छीनने की, और अब जब मैं यहाँ आ गई हूँ तो अच्छा होगा कि जल्द से जल्द तुम स्टेज से नीचे चली जाओ। शेंग चिल्लाकर कहती है, ये पोजीशन सिर्फ मेरी है। तभी जिया उसे धक्का मारकर नीचे गिरा देती है। फिर यिनजे उस पर चिल्लाते हुए बोला, जिया तुम पागल हो गई हो क्या, वो जगह तुम्हारी नहीं है, चुपचाप से स्टेज से नीचे आओ। तभी जिया कहती है, मैं लू फैमिली की एल्डेस्ट डॉटर हूँ। इसके बाद वहाँ आए हुए चार टॉप फैमिलीज के मेंबर बोले, यही लू फैमिली की एल्डेस्ट डॉटर है। ये सुनकर वो सभी शॉक्ड हो जाते हैं और फिर इनसे कहने लगा, इम्पॉसिबल, ये लू फैमिली की एल्डेस्ट डॉटर कैसे हो सकती है। फिर वो जिया के पास जाकर कहता है, क्या ये सच है? जिया कहती है हाँ। यिनजे बोला, तो फिर तुमने मुझसे झूठ क्यों कहा? लेकिन तभी हुलियांग बोली, इम्पॉसिबल, ये मिस लू कैसे हो सकती है? तभी टॉप फैमिली का मेंबर बोला, मैंने कहा ना वही लू फैमिली की एल्डेस्ट डॉटर है, तुम यकीन करो या ना करो। इसके बाद वो चारों मेंबर्स उसे सक्सेसर बनने के लिए कॉन्ग्रेचुलेट करते हैं। फिर यिनजे शॉक्ड होकर बोला, ये मैंने क्या कर दिया। इसके बाद शेंग उन सबसे कहने लगी, मेरे पास लू फैमिली के हेड की रिंग है और जिसके पास ये रिंग होती है वही लू फैमिली का सक्सेसर होता है। तभी जिया उसके हाथ से रिंग लेकर फेंक देती है और उससे बोली, तुम्हारा क्या मतलब है कि अब जो भी इस रिंग को उठाएगा वो क्या लू फैमिली का हेड बन जाएगा? मैं तुम्हें बता देना चाहती हूँ, भले ही वो रिंग तुम्हारे पास हो, लेकिन लू फैमिली के हेड की पोजीशन तुम्हारे जैसे लोगों को कभी नहीं मिलेगी। इसके बाद वहाँ पर एक वीडियो प्ले होती है जिसमें लिंजी उन दोनों को मारने की कोशिश कर रही थी, जिसे देखकर शेंग उससे बोली, ये सब लिंजी ने किया है, इसका मुझसे क्या लेना देना। इसके बाद वो फिर से वीडियो दिखाते हैं जिसमें लिंजी उससे कह रही थी कि शेंग ने उसे तुम्हें मारने के ऑर्डर दिए हैं। ये सब देखने के बाद मिस्टर झो उसे मारने के लिए आ रहे होते हैं। तभी शेंग लूजिया के पैरों में गिर जाती है और उससे कहने लगी, सिस्टर मैं गलत थी, मैं लू फैमिली की पोजीशन तुम्हें देने के लिए तैयार हूँ, मैं इस पोजीशन के लायक बिल्कुल भी नहीं हूँ। तभी वहाँ पर लिंजी के डैड मिस्टर वू आते हैं और वो जिया से कहने लगे, तुम सच में बहुत क्रूल वुमेन हो, तुम लू फैमिली की हेड बनने के बिल्कुल भी लायक नहीं, तुमने मेरी बेटी को मार डाला और यहाँ इन लोगों से कह रही हो कि मेरी बेटी ने तुम्हें मारने की कोशिश की। तभी वो मिस्टर वू को भी उसी वीडियो को दिखाते हैं जिसमें लिंजी उन्हें मारने की कोशिश कर रही थी। ये देखने के बाद मिस्टर वू उससे बोले, ठीक है मेरी बेटी ने गलती की, लेकिन फिर भी तुम जिंदा तो हो, लेकिन तुमने मेरी बेटी को मरवा दिया। जिया कहती है, मैंने उसे नहीं मारा और आप मुझ पर इल्जाम लगा रहे हैं तो मुझे एविडेंस दो। मिस्टर वू कहने लगे, मेरी डॉटर बचपन से ही बहुत सेंसिबल है, उसकी तुम्हारे अलावा किसी के साथ कोई दुश्मनी नहीं, तो तुम्हारे अलावा उसे और कौन मार सकता है। तभी अंकल झो उससे कहते हैं, ये मिस शेंग की कार के ड्राइविंग रिकॉर्ड्स हैं, ये वो एविडेंस है जिससे साबित होता है कि शेंग ने अपनी कार से लिंसी को मारा है। ये सुनकर मिस्टर वू शेंग से बोले, तो तुम मेरी बेटी की असली किलर हो। फिर जिया उससे कहती है, शेंग तुम लू फैमिली में रहने के भी लायक नहीं हो, कोई इसे पुलिस स्टेशन लेकर जाओ। फिर कुछ लोग वहाँ आकर उसे पकड़ लेते हैं। तो शेंग उससे रिक्वेस्ट करते हुए कहने लगी, सिस्टर प्लीज मेरे साथ ऐसा मत करो, आप मेरी सिस्टर हो। तो जिया कहती है, अगर तुम मेरी बायोलॉजिकल सिस्टर होती तब भी मैं तुम्हें माफ नहीं करती। फिर वो लोग उसे वहाँ से ले जाते हैं। इसके बाद मिस्टर लू जिया से बोले, आई एम सॉरी मैंने आप पर गलत इल्जाम लगाया, मेरी बेटी की डेथ उसी की गलती की वजह से हुई।
मैं आपसे भीख मांगता हूँ कि प्लीज वू फैमिली को माफ कर दो। तो जिया कहती है, मैं वू फैमिली के बारे में आपसे किसी और दिन बात करूंगी, फिलहाल मैं आपको यहाँ नहीं देखना चाहती। ये सुनकर मिस्टर वू वहाँ से चले जाते हैं। इसके बाद येंजे जिया से कहने लगा, तुमने मुझे पहले क्यों नहीं बताया कि तुम लू फैमिली की डॉटर हो? जिया बोली, अगर मैं बताती तो क्या तुम यकीन करते? तुम्हारी नजरों में तो मैं किसी काम की नहीं थी। मैंने तुमसे कहा था कि शाओ ग्रुप से मैंने तुम्हें टेन बिलियन का प्रोजेक्ट दिलवाया है तुम्हारे बर्थडे गिफ्ट के लिए, क्या तुमने उस पर यकीन किया? मैंने तुमसे कहा था कि मैं तुम्हारे ग्रुप की तीन साल से सीक्रेटली हेल्प कर रही हूँ, क्या तुमने उस पर यकीन किया? हुलियांग ने तुमसे झूठ बोला लेकिन तुमने उस पर यकीन कर लिया। यिनसे कहने लगा, जिया मैं गलत था, वो सब मैंने इसलिए किया क्योंकि मेरी मॉम मुझे फोर्स कर रही थी और हुलियांग ने भी मुझे तुमसे डिवोर्स लेने के लिए फोर्स किया। ये सुनकर हुलियांग उससे बोली, यिनसे ये तुम क्या कह रहे हो? यिनसे उसे दूर हटा देता है और जिया से कहने लगा, हम तीन साल तक कपल रहे हैं, प्लीज उसी के लिए मुझे माफ कर दो। मैं प्रॉमिस करता हूँ कि फ्यूचर में तुम्हें अच्छे से ट्रीट करूंगा और तुम्हें कभी सफर नहीं करने दूंगा। तभी हुलियांग उससे कहती है, येंजे तुमने तो कहा था कि तुम मुझसे प्यार करते हो, तुम्हारी नजरों में तो ये एक शेमलेस पर्सन है ना, फिर तुम अब मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकते हो? तभी येंजे उसे एक स्लैप मार देता है और उस पर चिल्लाकर कहता है, अगर तुम बीच में ना आई होती तो मैं जिया से कभी अलग नहीं होता, ना ही उसे डिवोर्स देता, मेरी नजरों के सामने से दूर हो जाओ। ये देखकर जिया उससे बोली, जब भी तुम्हारे साथ कुछ गलत होता है तो तुम वुमेन को ब्लेम कर देते हो। ये कहकर वो हुलियांग को उठाती है और फिर उसे धक्का मारकर कहती है, तुम यही डिजर्व करती हो। इसके बाद वो मिस झैंग और कियान से बोली, तीन साल से मैं तुम्हारे साथ तुम्हारे घर में रही और उस वक्त तुम दोनों ने मुझे बहुत बुली किया, सिर्फ इतना ही काफी नहीं था, डिवोर्स के बाद भी तुम लोगों ने मुझे परेशान करना नहीं छोड़ा। अब मैं तुम्हारी ये फैमिली को डिस्ट्रॉय कर दूंगी और इसके जिम्मेदार सिर्फ तुम लोग हो। ये सुनकर पूरी फैमिली को बहुत बड़ा शौक लगता है। फिर येंजे उसके पैरों में गिरकर बोला, जिया मैं अपनी गलती मान रहा हूँ, क्या तुम मुझे प्लीज लास्ट चांस दे सकती हो? जिया बोली, तुम्हें इस लाइफ में तो माफ करना इम्पॉसिबल है क्योंकि तुम मेरी माफी डिजर्व नहीं करते। इसके बाद वो वहाँ खड़े हुए सभी लोगों से बोली, आज से लू फैमिली का और ये फैमिली का कोई लेना देना नहीं, और प्लीज तुम लोग दोबारा मुझे फ्यूचर में कभी परेशान मत करना क्योंकि मेरे पास अब तुमसे भी ज्यादा बेटर ऑप्शन है। ये कहकर वो मिस्टर शाओ की तरफ देखती है। फिर मिस्टर शाओ वहाँ आकर उसका हाथ पकड़ लेता है और उससे बोला, मैं तुमसे हमेशा इसी तरह प्यार करूंगा। तभी इनसे जोर से चिल्लाने लगता है, जिसे देखकर जिया बोली, इन कुत्तों के भौंकने से मुझे बहुत परेशानी हो रही है। मिस्टर शाओ कहते हैं, क्या मैं इन्हें धक्के मारकर यहाँ से बाहर निकाल दूं? तो जिया बोली, इसकी कोई जरूरत नहीं है, तुम मुझे ही राइड पर ले चलो। फिर वो दोनों वहाँ से चले जाते हैं और इसी के साथ ही इस ड्रामा की हैप्पी एंडिंग होती है। आपको ये ड्रामा कैसा लगा कमेंट्स में जरूर बताना और ऐसे ही नए चाइनीज ड्रामास देखने के लिए इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching.